हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं पूरी उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग बढ़िया, मैं भी यहाँ पे मजे में। लास्ट क्लास में हमने बी क्यू एट तक किया था और मैंने कहा था कि आपको सिर्फ रीड करना है, इसके अंदर और कुछ नहीं करना था। तो मुझे लगता है आप लोग पढ़कर आ गए होंगे। तो हम लोगों ने लास्ट क्लास में देखा था कि एग्जिस्टिंग कंपनी में क्या करते हैं। एग्जिस्टिंग कंपनी के अंदर जो हमारे पास एग्जिस्टिंग लोन है उस पर इंटरेस्ट, एग्जिस्टिंग प्रीफरेंस शेयर है उस पर डिविडेंड, एग्जिस्टिंग इक्विटी शेयर्स हैं वो सब रहेंगे, और जो न्यू अरेंजमेंट होंगे उन्हें ऐड ऑन कर दिया जाएगा। तो बहुत सिंपल था। इसके अंदर हमने एक डेट इक्विटी का रेशो दे दिया था, उसके हिसाब से कैलकुलेशन की थी। हमारे पास इसी का मैंने कहा था कि सिमिलर क्वेश्चन और भी है जिससे हमारा साफ हो जाएगा। दो क्वेश्चन है हमारे पास बैक टू बैक, वो दो क्वेश्चन देखने हैं। एग्जिस्टिंग कंपनी का काम खत्म, फिर उसके पास्ट ईयर क्वेश्चन वगैरह देखेंगे। आज की क्लास बहुत सिंपल है, बहुत आसान। हम सीधे क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे और हमारे पास पेज नंबर है 1.6 और बी क्यू है 9, B Q nine, page number 1.6 निकाल लीजिए। अब तो मैं नहीं भी करवाऊंगा तो आप लोग कर सकते हैं बड़े मजे से, आ, लेकिन भाई मेरे को तो करवाना ही है। मेरे को रहता है कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन की प्रैक्टिस क्लास में हो, होमवर्क में भी चलते रहें, पर क्लास में ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस हो, जिससे बच्चे का हाथ पूरी तरह साफ रहे। होता क्या है कई बार अगर क्वेश्चन में एक भी लाइन इधर उधर होती है ना तो बच्चे को वो एडजस्टमेंट तो कर देता है। एक तो बच्चे इतने सीधे हैं, अगर बच्चे के पास सॉल्यूशन है, मतलब ऐसे सॉल्यूशन नहीं पूरा लिखा हुआ, सिर्फ फाइनल आंसर भी क्या है, तो बच्चा <laughs> कैसे भी करके उस फाइनल आंसर पे पहुंच जाता है। वो अपने कोई भी कंसेप्ट सेट करके वहां पर पहुंच जाता है। खैर आपके तो कंसेप्ट अब क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है, पर बच्चे के पास अगर सॉल्यूशन है तो ऐसा हो नहीं सकता कि वो फाइनल आंसर तक ना पहुंचे। अगर एग्जाम के अंदर जो एग्जामिनर है वो पेपर के ऊपर फाइनल आंसर लिख देना, क्या आएगा? मैं बता रहा हूं, अगर 100 बच्चा पेपर दे रहा है तो 100 के 100 बच्चे उस आंसर तक पहुंच जाएंगे, चाहे सबके आंसर अलग हो। तो बच्चों का ये एक अलग एक्सपर्टीज है, आपकी क्वालिटी है, अप्रिशिएबल है ये। हाँ जी, B Q nine, the following data are presented in respect of Quality Automation Limited. PBIT यानी EBIT दे दिया, डिवेंचर दे दिया ट्वेल्व परसेंट, ट्वेल्व लाख का इंटरेस्ट जा रहा है तो ट्वेल्व लाख का इंटरेस्ट ट्वेल्व परसेंट के रेट से जा रहा है, इसका मतलब डिवेंचर की अमाउंट होगी हंड्रेड लाख। अब उल्टा देख लेते हैं, हंड्रेड लाख के debenture, twelve percent interest, twelve lakh आ गया। Okay, profit before tax, income tax fifty percent लग गया, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आ गया, number of equity share eight lakh है, दस रुपए का एक है, अर्निंग पर शेयर आ गया, पी रेशो से मल्टीप्लाई करके मार्केट प्राइस ऑफ शेयर निकाल दिया। ठीक है, पच्चीस रुपए का शेयर है अभी हमारा।
The company is planning to start a new project requiring a total capital outlay of forty lakh. चालीस लाख रुपए की कंपनी को जरूरत पड़ने वाली है। You are informed that debt equity ratio, जिसमें ऊपर डेट होगा और डिनोमिनेटर में डेट और इक्विटी का टोटल होगा, higher than thirty five percent push the KE up to twelve point five percent. इसका कोई काम नहीं है। Means reduce P ratio to eight. तो अगर हम 35% से ऊपर जाएंगे तो हमारा पी रेशो जो 10 है वो 8 पे पहुंच जाएगा। इस लाइन का कोई काम नहीं है, इररेलिवेंट है आपके लिए। आगे कह रहे हैं and raise the interest rate on additional amount borrowed 14%, और जो नया लोन मिलेगा वो 14% पर। तो अगर डेट इक्विटी रेशो 35 से ऊपर गया तो पी रेशो 8 हो जाएगा और इंटरेस्ट का रेट 14%, और अगर नहीं गया तो पी रेशो हमारा 10 चल रहा है वही रहेगा, इंटरेस्ट का रेट 12% चल रहा है वही रहेगा। अब देखना है 35 से ऊपर जाता है या नहीं जाता है। ओके, अच्छा ये जो इंटरेस्ट की बात की जा रही है ये सिर्फ नए लोन के ऊपर है कि नए लोन का इंटरेस्ट 12 होगा या 14। पुराना लोन तो जितने पे फाइनल है उतना ही रहेगा। ऐसे ही होता है आपके पास, आपने सुना होगा आजकल सिबिल स्कोर, तो सिबिल स्कोर होता है, तो सिबिल स्कोर के बेसिस पर आपका इंटरेस्ट रेट, आपकी लोन कितना सैंक्शन हो सकता है, ये सब डिसाइड होता है। जितना अच्छा सिबिल होगा, यानी आपका जो क्रेडिट प्रोफाइल है वो जितना अच्छा होगा, इंटरेस्ट का रेट उतना कम होगा और आपको लोन भी उतना मिल जाएगा। अब मान लो आपने एक लोन ले रखा है 100 लाख का 10% पर, 10 साल का लोन है आपका ये। अब नए लोन के लिए आपका सिबिल चेक हो रहा है, उस हिसाब से आपका इंटरेस्ट रेट 12% आ रहा है। तो ये सिर्फ नए लोन पर एप्लीकेबल होगा, पुराना जो लोन आप एक बार ले चुके वो ले चुके। तो जब भी हम लोन लेते हैं वो जिस रेट पे हो गया वो फाइनल है, उसके अंदर कोई चेंज नहीं है। ये नए की बात कर रहे हैं, ये लिखते भी हैं क्लियर कि interest rate on additional amount. ये अगर ये ना भी लिखें ना, एडिशनल अमाउंट शब्द ना भी लिखें तो भी यही मानना है कि नए लोन के ऊपर बात हो रही है, पुराने के ऊपर कोई छेड़खानी नहीं हो सकती। पुराना जो जैसे होना था वो हो चुका। Okay, find the probable price of share, तो प्राइस ऑफ शेयर यानी एमपीएस चाहिए। If additional amount raise as term loan as amount raise by issuing equity shares. अब ये नहीं बताया कि इक्विटी शेयर कितने पर इशू करेंगे, तो ऑब्वियस सी बात पच्चीस रुपए में एक शेयर बिक रहा है तो पच्चीस रुपए के हिसाब से इशू करेंगे। Okay, note retained earning of the company 1.2 crore, company के पास 1.2 करोड़ की रिटेन्ड अर्निंग भी है। अब इस क्वेश्चन के अंदर आप अगर देखेंगे तो एक्सपेक्टेड ईबीआईटी तो बताया ही नहीं, क्वेश्चन की तो शुरुआत ही एक्सपेक्टेड ईबीआईटी से होती है, ठीक है। अच्छा, पिछले क्वेश्चन में क्या किया था, पिछले क्वेश्चन में बता दिया था कि हमारे पास This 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 required further modernisation. Return on capital employed is constant. वहां तो बोल दिया था ना कि रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट कांस्टेंट रहेगी, तो ट्वेल्व परसेंट है तो ट्वेल्व परसेंट ही रहेगी, ट्वेंटी परसेंट है तो ट्वेंटी परसेंट रहेगी। यहां पर इस क्वेश्चन में ऐसी कोई लाइन नहीं है। तो अगर क्वेश्चन के अंदर लाइन नहीं है तो मैं क्या मानूं कि जो फोर्टी लाख रुपीज एडिशनल आने वाले हैं उस पर कुछ भी नहीं मिलेगा। उहुं। जब भी क्वेश्चन साइलेंट रहे, आपको ना बताए कि फर्दर फंडिंग से आप क्या कमाने वाले हैं, तो हमेशा एजम्पशन लेंगे कि जो रेट ऑफ इन्वेस्टमेंट अभी हमें मिल रहा है, जो रिटर्न ऑन कैपिटल अभी हमें मिल रहा है, वो कांस्टेंट रहेगा, आगे भी उतना मिलेगा। अब इस क्वेश्चन के अंदर इसका पैटर्न बिल्कुल फिक्स है। आपको इसकी एग्जिस्टिंग कैपिटल एम्प्लॉयड निकालनी पड़ेगी कि अभी हमारी कैपिटल एम्प्लॉयड कितना है, उससे आरओआई आ जाएगी कि भाई हमें रिटर्न कितनी मिल रही है। इसके बाद में आप चेक करेंगे डेट इक्विटी रेशो, दोनों केस में अगर लोन से पैसा मंगवाते हैं तो और इक्विटी से पैसा मंगवाते हैं तो। तो अगर हमारा थर्टी फाइव से ऊपर चला जाएगा तो क्या करेंगे, थर्टी फाइव से कम रहेगा तो क्या करेंगे, बस फिर क्वेश्चन को सोल्व कर देना होता है। तो इसका पैटर्न ये रहता है कि आपको return on capital employed existing निकालनी है, आरओआई कितना आ रहा है वो निकालना है, आरओआई निकालने के बाद में आपको डेट इक्विटी रेशियो चेक करने होते हैं, फिर क्वेश्चन आगे बढ़ता है। ठीक है, अब हम लोग के पास B Q nine, B Q nine मैं आप लोग को एक चीज बता रहा हूं, हमेशा नेक्स्ट क्लास में जब आप आते हैं, जब आप नेक्स्ट लेक्चर देखते हैं, तो उससे पहले जो प्रीवियस लेक्चर आपने पढ़ा है, जैसे एक लेक्चर आपने देखा तो उसको देखने के बाद एक बार रिवाइज जरूर करा करिए। रिवाइज करने के बाद जब आप अगला चैप्टर देखेंगे, मतलब अगला लेक्चर देखेंगे, तो कॉन्फिडेंस लेवल ही अलग होगा। अच्छा, अगर आप ऐसा करेंगे मैंने एक लेक्चर देखा फिर उसको मैंने रिवाइज नहीं करा, फिर दूसरा देखने बैठ गया, तो ऐसे क्या होता है धीरे धीरे ना आप पीछे का भूलने लग जाते हैं। तो बैक टू बैक लेक्चर्स नहीं देखने, एक लेक्चर देखिए, उसमें आपने क्या पढ़ा उसको आधा घंटा दीजिए, पंद्रह मिनट दीजिए, पूरा देखिए उसमें क्या पढ़ा आपने, कहाँ तक पहुंचे, फिर नेक्स्ट लेक्चर पे जाइए, उससे पहले नहीं, ये जरूरी है। और होमवर्क तो करना ही करना है, लिखकर उसको स्किप नहीं करना। जी, बी क्यू नाइन, इसमें मैं पहले आपको वर्किंग नोट बनवाता हूँ। वर्किंग नोट में मेरे को क्या क्या चाहिए वो मैं आपको बता देता हूँ। वर्किंग नोट में मुझे सबसे पहले चाहिए रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, कि आखिर मेरी आरओआई कितनी है। उसके लिए मैं निकालूंगा एग्जिस्टिंग कैपिटल एम्प्लॉयड कितनी है मेरी, equity share capital, equity share capital मेरे पास है दस रुपए का एक शेयर, आठ लाख शेयर है, दस रुपए का एक है, आठ लाख शेयर है। तो नंबर ऑफ शेयर्स को उसकी फेस वैल्यू से मल्टीप्लाई किया जाता है, तो एटी लाख तो शेयर कैपिटल है मेरे पास एग्जिस्टिंग, और रिटेन्ड अर्निंग है मेरे पास वन पॉइंट टू करोड़, और डिवेंचर मेरे पास आ जाएंगे वन हंड्रेड लाख के। ये तीनों पैसे मेरे पास आएंगे, प्रीफरेंस शेयर्स नहीं है। तो कैपिटल एम्प्लॉयड में क्या क्या लेते हैं हम, equity share capital, reserve and surplus, preference share capital और लॉन्ग टर्म डेट, ये चार चीजें लेते हैं। ठीक है जी, equity share capital eight lakh shares, दस रुपए का एक, एटी लाख। अच्छा, बच्चा पूछता है कि सर आप एक बात बताओ, जैसे दस रुपए का शेयर है वो पच्चीस रुपए में इशू होगा तो उसके पंद्रह रुपए कहाँ गए? वो रिटेन्ड अर्निंग में जाते हैं। तो रिटेन्ड अर्निंग क्वेश्चन ने हमें खुद बताई हुई है, रिटेन्ड अर्निंग या रिजर्व एंड सरप्लस इसको बोलते हैं हम, वन करोड़ ट्वेंटी लाख। ठीक है जी। इसके बाद में हमारे पास डेट है, और डेट है हमारे पास ट्वेल्व लाख का इंटरेस्ट हम दे रहे हैं ट्वेल्व परसेंट के रेट से, इसका मतलब वन हंड्रेड लाख का हम पे डेट भी है, यानी वन करोड़ का। तो टोटल हमारे पास पैसा हो गया थ्री करोड़। ये हमारी कैपिटल एम्प्लॉयड है। इक्विटी का पैसा एटी लाख और रिटेन्ड अर्निंग वन करोड़ ट्वेंटी लाख और डेट से वन करोड़, थ्री करोड़ का हमारे पास पैसा है। हमारा existing return on capital employed या रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट EBIT कितना है आपका, डिवाइडेड बाई कितना आपने पैसा बिजनेस में लगाया हुआ है, मल्टीप्लाई बाई वन हंड्रेड। तो जी हमारा जो EBIT है वो है फिफ्टी टू लाख और बिजनेस में लगा हुआ पैसा है three hundred lakhs, fifty two by three hundred, seventeen point three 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 three, तो इसको कहते हैं थ्री बार परसेंट। थ्री बार का मतलब थ्री के ऊपर अगर मैं डैश लगाया three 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 चलता जा रहा है। ओके, हमारी क्या एजम्पशन रहेगी जब क्वेश्चन साइलेंट है, same ROI will be maintained after expansion. Business को बढ़ाने के बाद भी आप इतना कमाते रहेंगे। तो जैसे आप अभी थ्री करोड़ रुपीज लगाकर बैठे हैं, उस पर सेवनटीन पॉइंट थ्री बार परसेंट कमा रहे हैं, तो जब आप फोर्टी लाख और लगा देंगे तो उस फोर्टी लाख पर भी आप सेम रिटर्न कमाएंगे। मैं एक कपड़े का बिजनेस कर रहा हूं जिसमें थ्री करोड़ लगे हुए हैं और फिफ्टी टू लाख का EBIT आ रहा है, उसके अंदर अगर मैं चालीस लाख रुपए और डालूंगा कैपिटल, तो वो चालीस लाख रुपए तो मुझे कमा के देंगे ना। तो हम हमेशा ये मानेंगे जब क्वेश्चन साइलेंट है कि सेम आरओआई हमारे पास आती रहेगी। इसके बाद में हमें निकालना होता है debt equity ratio. Question, question हमेशा फॉर्मूला बताएगा आपको। वैसे मैं आपको एक और बात क्लियर कर दूं, दो तीन रेशो हर चैप्टर में आपको मिलेंगे, दो से तीन रेशो। हमारे पास रेशो एनालिसिस चैप्टर है, उसके अंदर करीब अस्सी क्वेश्चन है जिसके अंदर सारे रेशो कवर हो जाएंगे। वहां पे हम एक एक रेशो को इन डेप्थ सीखेंगे, तो रेशो में आपको परेशान नहीं होना, ये सारे रेशो अभी पूरी तरीके से एक्सप्लेन होंगे। अभी क्वेश्चन में मिलेंगे तो हम नॉर्मली करके आगे बढ़ेंगे, क्योंकि जब इसके ऊपर हमें एक चैप्टर में आठ दस लेक्चर बात करनी है तो why to waste time here, वहां पर तो बात करनी है, यहां पर इसको लाइटली लेके चलते हैं, उस चैप्टर के बाद ये सारे खुद ही कवर हो जाएंगे।
डेट इक्विटी रेशो बोला है क्वेश्चन ने, और क्वेश्चन ने इसमें बोला भी है कि डेट इक्विटी में क्या होगा, D divided by D plus E. तो हम ले रहे हैं डेट इक्विटी रेशो, दो ऑप्शन है हमारे पास, when funds raised through loan, जब लोन से पैसा मंगवाया, debt equity ratio equals to D divided by D plus E. ये क्वेश्चन ने हमें फॉर्मूला दिया हुआ है खुद लिखकर। क्वेश्चन खुद फॉर्मूला बताएगा, अगर किसी और चैप्टर में है तो फॉर्मूला बता देते हैं ये। तो हमारे पास इन्होंने फॉर्मूला यहाँ पर दे दिया, D divided by D plus E. इसको ये भी लिख सकते हैं debt divided by debt plus equity. Okay, अब आपके पास, मैं सीधे अमाउंट नहीं लिखूंगा, आपके पास अभी कितना लोन है, 100 लाख का डिबेंचर है आपके पास, 40 लाख आपने और मंगवा लिए। मैं इसके आगे मेंशन भी करता हूं, ये ओल्ड लोन है, 40 लाख रुपीज और आपने लोन मंगवा लिया न्यू, डिवाइडेड बाई, ये कितना हो गया टोटल डेट 140 लाख, ये डी आ गया, प्लस ई के लिए क्या लेंगे, ई के लिए आपके पास आएगा इक्विटी, इक्विटी का जो भी पैसा है, तो इक्विटी का पैसा कौन कौन सा है, उनकी शेयर कैपिटल और रिटेन्ड अर्निंग, तो 200 लाख उनका पैसा है, 80 प्लस 120, ये डी है और ये ई है, मल्टीप्लाई बाई 100, परसेंटेज में निकाल देते हैं इसको, 35% से ऊपर चला गया तो चीजें बदल जाएंगी, तो 140 डिवाइड बाई 340 परसेंट, 41.18% पे चला गया। ओके, ऊपर चला गया। Debt equity ratio is higher than 35%, therefore rate of interest on new loan will be कितने परसेंट कह रहा है, 14%, and PE ratio will be कितना कह रहा है, 8। ये हो जाएगी हमारी सिचुएशन। ठीक है जी।
Debt equity ratio when funds raised through equity. अगर हम फंड इक्विटी के थ्रू रेज करते हैं तो क्या होगा? Debt equity ratio equals to D divide by D plus E. Debt 100 lakh है, ओल्ड, न्यू है ही नहीं, zero, new. Debt 100 lakh D plus equity हो जाएगा 240 लाख, 200 लाख पहले से है जो इक्विटी और रिटेन अर्निंग का पैसा है, और 40 लाख का पैसा और आ जाएगा इसमें। लो जी ठीक है, ये हो गया ई। तो ये हो गया 100 divided by multiply by 100। Percentage में अगर निकालना होता है तो मल्टीप्लाई बाई 100। क्वेश्चन ने 35% बोला है तो मल्टीप्लाई बाई 100 करना है हम। परसेंटेज में नहीं मांगता तो मल्टीप्लाई बाई 100 नहीं करना पड़ता। 100 डिवाइड बाई 340, ये आ गया जी 29.41%। अब अगर आपका डेट इक्विटी रेशियो 35 से कम है तो आपका अगर कोई नया लोन है जो कि है नहीं क्वेश्चन में, नया लोन तो जीरो है ना इस सिचुएशन में, तो इंटरेस्ट आपका पुराना 12% रहेगा और पी रेशियो आपका 10 रहेगा। Debt equity ratio is lower than 35%, therefore लिख देता हूं यहां पे rate of interest on new loan will be 12% and P will be 10। जबकि कोई नया लोन है नहीं, पर फिर भी मैं लिख रहा हूं, ठीक है। <clears throat> चलो जी, डेट इक्विटी रेशियो निकाल लिया, पता चल गया आ, किस किस प्लान में क्या होगा। कैपिटल एम्प्लॉयड से हमने आरओआई निकाल ली। ये इस क्वेश्चन का बिल्कुल पैटर्न है, मैंने आपको लास्ट क्लास में ही बताया था, इससे बढ़िया क्वेश्चन है ही नहीं, ये बेस्ट क्वेश्चन है। डन। अब हम बनाएंगे स्टेटमेंट ऑफ एमपीएस, जो हमारा मेन आंसर है। हमारे पास दो प्लान है, पैसा डेट से मंगवा सकते हो, एक सेकंड अभी ऊपर करता हूं, और पैसा इक्विटी से मंगवा सकते हो।
Debt equity. Study material के क्वेश्चन है ये। Expected EBIT at the rate of 17.3 bar percent of, अब हमारे पास पैसा हो जाएगा 340 लैक्स। 340 लाख कैसे? 300 लाख पहले से है, 40 लाख एक्सपेंशन के बाद आने वाला है, 340 लाख। ये EBIT जो आप लोग निकालेंगे कैसे निकालेंगे मैं आपको दिखाता हूं। 340 लाख मैंने कैलकुलेटर में टाइप कर दिया, मल्टीप्लाई बाई 17.3 बार है ना, तो three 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 ऐसे कैलकुलेटर पर लिख दें। मैंने तो बहुत सारे लगा दिए, चार पांच थ्री लगा दो तो आंसर आ जाएगा। फिर परसेंटेज का बटन दबा देंगे, ये अमाउंट आपका एक्सपेक्टेड EBIT होगा fifty eight lakh ninety three thousand three hundred thirty three. Okay, less interest existing, existing interest है twelve lakh, twelve percent of one hundred lakh जो हमारा एग्जिस्टिंग लोन है। न्यू वाला जो इंटरेस्ट आपके पास आएगा वो इक्विटी प्लान में नहीं आएगा, डेट प्लान में आएगा। और उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होगा, उसके लिए डेट वाले ऑप्शन में हमारा डेट इक्विटी रेशो क्या आया था वो देखना पड़ेगा। लोन वाले केस में 41, 35 क्रॉस कर गया था तो इंटरेस्ट का रेट 14% आपके पास आने वाला है। तो हमारे पास ये 14% ऑफ 40 लाख का लोन फाइव लाख सिक्सटी थाउजेंड। लो जी, ये आ गया earning before tax forty six ninety three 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 three, forty one thirty three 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 three. Tax 50% है, कोई प्रेफरेंस डिविडेंड नहीं है। प्रेफरेंस शेयर कम ही देते हैं क्वेश्चंस में। Two zero six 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 seven कर रहा हूं मैं, यहां बचेगा two zero six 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 six.
Two three four six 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 seven, two three four six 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 six, ठीक है। अच्छा, ऐसा जरूरी नहीं है ऊपर सेवन करा है, ऊपर सिक्स कर सकते हैं तो नीचे सेवन बच जाएगा, वो कोई दिक्कत नहीं है। अर्निंग आफ्टर टैक्स, यही इक्विटी शेयर के लिए अवेलेबल पैसा है, divided by number of shares. Number of share आठ लाख तो एग्जिस्टिंग है। जब आप पैसा डेट से मंगवा रहे हो तो कोई नया शेयर इशू नहीं होगा, नया शेयर जीरो। जब आप पैसा इक्विटी से मंगवा रहे हो तो चालीस लाख रुपए हम मंगवा रहे हैं और शेयर का प्राइस चल रहा है पच्चीस रुपए, डिवाइड बाई एट लाख और forty lakh divide by twenty five, one sixty, तो ये हो गया nine sixty. Earning per share two zero six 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 divided by eight lakh, two point five eight three, दो पॉइंट तक भी लिख सकते हैं, तीन तक लिखना चाहो तीन तक लिख लो, दो पे भी रोक सकते हैं आप, डेसिमल के बाद दो पॉइंट तक रोका जा सकता है। Two point four four four, इसे मल्टीप्लाई करेंगे पी ई रेशो से और यहां पर आ जाएगा एम पी एस। डेट के केस में पी रेशो एट हो जाएगा क्योंकि हमारा जो डेट इक्विटी रेशो था वो राइज कर गया था, थर्टी फाइव से ऊपर चला गया था, यहाँ टेन रहेगा। टू पॉइंट फोर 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 तो ट्वेंटी फोर पॉइंट फोर फोर और टू फाइव पॉइंट एट थ्री, ये हो गया twenty point six six four, तो ट्वेंटी पॉइंट सिक्स सिक्स। क्वेश्चन खत्म। ठीक है, क्वेश्चन ने हमसे ये नहीं पूछा कि कौन सा प्लान सेलेक्ट करें, क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट थी प्रोबेबल प्राइस बता दो बस। तो क्वेश्चन में यहाँ पर सिर्फ ये बोला था कि प्राइस क्या होगा वो बताओ, सजेशन नहीं पूछा था। अगर सजेशन हमसे मांगे कौन सा होना चाहिए तो ऑब्वियसली सेकंड वाला हम बता देंगे, पर जो चीज़ नहीं मांगी वो बिना बात के बतानी जरूरी नहीं है। क्लियर है? सेम क्वेश्चन था, जैसे एट है बिल्कुल वैसे ही नाइन है, टेन भी बिल्कुल सिमिलर सा ही है इनका। टेन में तो रेशो वगैरह भी नहीं निकालना है, तो एकदम आसान है। क्लियर है? आगे बढ़ सकते हैं। ओके।
बी क्यू टेन, इस कंसेप्ट पे लास्ट बी क्यू, इसके बाद हमारे पास इसका बी क्यू नहीं है, पी वाई क्यू है एक दो, पर बी क्यू लास्ट है, इसके बाद हमारा नया कंसेप्ट चालू हो जाएगा। हाँ जी, B Q ten, the following figures of Krish limited are presented to you. EBIT twenty three lakh, debenture interest eight percent, eighty thousand है तो eighty thousand divide by eight percent, इसका मतलब टेन लाख के डिवेंचर है आप पर। टेन लाख का एट परसेंट निकालोगे तो एटी थाउजेंड आ जाएगा। लॉन्ग टर्म लोन इलेवन परसेंट से है जिसपे इंटरेस्ट जा रहा है two twenty, two twenty divided by eleven percent करोगे तो ट्वेंटी टू लाख आ जाएगा, ट्वेंटी लाख आएगा, ट्वेंटी लाख। अब ट्वेंटी लाख का इलेवन परसेंट निकाल लो, two lakh twenty thousand. EBT आ गया। इसके बाद में इनकम टैक्स बीस लाख पर दस लाख का इनकम टैक्स है, तो इसका मतलब इनकम टैक्स की परसेंटेज फिफ्टी परसेंट है, आधा पैसा टैक्स में जा रहा है। अर्निंग आफ्टर टैक्स दस लाख बची। नंबर ऑफ इक्विटी शेयर दिए हैं फाइव लाख। अब आप इसको अगर डिवाइड करेंगे दस लाख को फाइव लाख से तो ईपीएस आ जाएगा दो रुपये। पी रेशो यहाँ पर दिया हुआ है टेन टाइम्स और market price of share twenty. तो ऊपर नीचे चीजें लिख दी हैं, कोई दिक्कत नहीं है हमें, डेटा पूरा है हमारे पास, डेटा कोई शॉर्ट नहीं है। The company has undistributed reserve and surplus of twenty lakh, तो बीस लाख रुपए की रिटेन अर्निंग है, रिजर्व एंड सरप्लस है। It is in need of thirty lakhs rupees, company को तीस लाख रुपए चाहिए। Okay, to pay off debenture and modernise its plant, company के पास जो तीस लाख रुपए आएंगे उससे ये डिवेंचर को पे ऑफ कर देगी। तो ये हमारे पास जो डिवेंचर हैं दस लाख रुपए के, जिन पर एटी थाउजेंड इंटरेस्ट जा रहा है, हम क्या कर रहे हैं, हुआ क्या होगा, डिवेंचर जैसे मान लो हमने पांच साल पहले इशू किए और डिवेंचर की अब रिडेम्पशन डेट आ गई है। अब डिवेंचर रिडीम करने के लिए क्या करें, तो एक तो आपने सीखा होगा सिंकिंग फंड बना लेते हैं, डीआरआर बना लेते हैं, डिवेंचर रिडेम्पशन रिजर्व। तो इन्होंने जो भी किया है, अब ये बाजार से पैसा मंगवा रहे हैं तीस लाख रुपए, नया तीस लाख रुपए लाएंगे जिसमें से डिवेंचर को पे ऑफ करेंगे। तो आप बताइए क्या होगा, तीस लाख रुपए बिजनेस में आएंगे, आते के साथ उसमें से दस लाख रुपए डिवेंचर को देके भेज दिया जाएगा। तो आप थर्टी लाख मंगवा रहे हो तो उसके अंदर क्या होगा, ये डिवेंचर जो टेन लाख के हैं दस लाख रुपए तो यही ले जाएंगे, आपके पास सिर्फ बीस लाख रुपए ही बचेंगे। कह रहे हैं एंड मॉडर्नाइज इट्स प्लांट, तो ये अपने प्लांट के ऊपर मॉडर्नाइजेशन के ऊपर सिर्फ कितना पैसा खर्च कर पाएंगे, बीस लाख रुपए, twenty lakh. Okay, it seeks your advice on the following alternative mode of raising finance. हम ऐसे ऐसे फाइनेंस कर सकते हैं। First, raising entire amount as term loan from bank twelve percent. एक तो बैंक से लोन ले लो ट्वेल्व परसेंट पर।
Raising part of the funds by issue of one lakh shares of ten each issued at rupees twenty. Share को बीस रुपए में इशू कर रहे हैं, खुद बता दिया। अगर ये हमें नहीं बताते तो भी हम मार्केट प्राइस ऑफ शेयर बीस रुपए उठा लेते। तो अब मुझे बताइए शेयर से कितना पैसा आ जाएगा? बीस लाख रुपए तो शेयर से आ जाएंगे, एंड द रेस्ट कितने रुपए बचे? दस लाख रुपए और बचे। थर्टी लाख टोटल चाहिए हमें। तो ट्वेंटी लाख हमने इक्विटी शेयर से मंगवा लिया, टेन लाख हमने बाई टर्म लोन ट्वेल्व परसेंट। तो हमारे पास दो ऑप्शन है, या तो थर्टी लाख सीधे लोन से मंगवा लो, या ट्वेंटी लाख इक्विटी से और टेन लाख लोन से मंगवा लो। ठीक है। The company expect to improve its rate of return by two percent as a result of modernisation. तो कंपनी की जो भी आरओआई है वो टू परसेंट बदलने वाली है, बढ़ने वाली है। यानी अगर आप अभी दस परसेंट कमा रहे हो तो कल बारह परसेंट कमाने वाले हो, अगर आप अभी बीस परसेंट कमा रहे हो तो कल ट्वेंटी टू परसेंट कमाने वाले हो। ठीक है। But PE ratio is likely to go down to eight if entire amount is raised at term loan. अगर आपने सारा पैसा टर्म लोन से मंगवाया, ये पहला वाला ऑप्शन, तो आपका पीई रेशो एट हो जाएगा। और अगर आपने पार्शियल मंगवाया है तो कुछ नहीं करे, इसका मतलब पार्शियल मंगवाया है तो टेन का टेन रहेगा। ये सारे क्वेश्चन एक जैसे हैं बिल्कुल, एट नाइन टेन, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। इसमें डेट इक्विटी रेशो नहीं है। First, advise the company on the financial plan to be selected. कौन सा फाइनेंशियल प्लान हम सेलेक्ट किए, ये हमसे एडवाइज मांगी है। तो अब हम क्या करेंगे, एमपीएस तक पहुंचेंगे, उसके बाद में जिसका एमपीएस ज्यादा होगा उसको सेलेक्ट कर लेंगे कि भाई ये वाला प्लान बढ़िया है। इफ इट इज एंटीसिपेटेड, ये दूसरा पार्ट बाद में देखते हैं, पहले एक करते हैं, इतना क्यों हम अपना कंफ्यूज हो। अब देखिए इस क्वेश्चन के अंदर सबसे पहले डेट इक्विटी रेशो वाला मैटर तो खत्म हो गया, वो मेहनत हमें नहीं करनी। लेकिन तब भी इसके अंदर हमें क्या मेहनत करनी पड़ेगी, हमें इसकी एग्जिस्टिंग कैपिटल एम्प्लॉयड निकालनी पड़ेगी, उससे ट्वेंटी थ्री लाख को कंपेयर करके हमें निकालना पड़ेगा हमारी आरओआई कितनी है, और इन फ्यूचर आरओआई हमारी कितनी होने वाली है। हमारी आरओआई टू परसेंट बढ़ने वाली है इन फ्यूचर। ठीक है, आ जाइए। सबसे पहले मैं वर्किंग नोट ही बनवाऊंगा इनमें। ठीक है, सबसे पहले existing capital employed, equity share capital, हमारे पास फाइव लाख शेयर्स हैं, दस रुपए फेस वैल्यू है, fifty lakh. Reserve and surplus है हमारे पास ट्वेंटी लाख।
एक बार दिखा भी देता हूं मैं आपको। हाँ जी, फाइव लाख शेयर हैं, टेन रुपीज का एक, फिफ्टी लाख। अ, एक चीज मैं आपको बता दूं, कई बार बच्चे पूछते हैं सर शेयर बीस रुपए में इशू कर रहे हो आप, तो दस रुपए पे क्यों उसको करते हो? देखो जो बैलेंस शीट के अंदर लिखा जाता है ना शेयर कैपिटल, वो फेस वैल्यू पे लिखी जाती है बैलेंस शीट के अंदर। उसके ऊपर जो भी एडिशनल पैसा है वो रिजर्व एंड सरप्लस में सिक्योरिटी प्रीमियम के नाम से आ जाता है। तो हम हमेशा फेस वैल्यू के बेसिस पर ही कैपिटल एम्प्लॉयड में लिखेंगे इसको। तो ये फिफ्टी लाख आ गया। इसके बाद में हमारे पास ट्वेंटी लाख के रिजर्व एंड सरप्लस आ गए, सेवेंटी लाख तो ये हो गए। इसके अलावा हमारे पास डिवेंचर और लॉन्ग टर्म लोन है अभी, ठीक है। डिवेंचर, डिवेंचर पर आप इंटरेस्ट दे रहे हो eighty thousand, eight percent interest rate है, तो टेन लाख के डिवेंचर हैं आपके पास। और लॉन्ग टर्म लोन, इस पर आप टू लाख ट्वेंटी थाउजेंड का इंटरेस्ट दे रहे हो इलेवन परसेंट से, यानी कि आपके पास ट्वेंटी लाख के लोन है। उल्टा करके देख लीजिए, ट्वेंटी लाख का लोन, इलेवन परसेंट का interest, two lakh twenty thousand आ गया। अब हमें क्वेश्चन क्या देता है, वो हमें इंटरेस्ट दे देता है, इंटरेस्ट का रेट दे देता है। तो इसे सामने ले जाकर डिनोमिनेटर में रखिए, आपके पास लोन की अमाउंट निकल कर आ जाएगी। ओके ठीक है, ये आ गया हमारे पास लॉन्ग टर्म लोन। अब इनको सबको जोड़ दीजिए, यही हमारे पास अभी एग्जिस्टिंग पैसा यही है। तो आपकी जो कैपिटल एम्प्लॉयड है वो हो गई वन करोड़, ये आपकी एग्जिस्टिंग कैपिटल एम्प्लॉयड है। इस पर आप ट्वेंटी थ्री लाख कमा रहे हो, इसका मतलब रिटर्न कितनी हो गई, twenty three percent. B existing ROI, आपका EBIT कितना है और आपकी कैपिटल एम्प्लॉयड कितनी है। अच्छा, जो EBIT है और कैपिटल एम्प्लॉयड है वो कौन सी लेनी है, एग्जिस्टिंग, एग्जिस्टिंग आरओआई है। तो अभी कितना कमा रहे हो, कितना पैसा लगाकर, तो कितना कमा रहे हो जी आप, ये रहा जी ट्वेंटी थ्री लाख हम कमा रहे हैं, कितने रुपए लगाकर, वन करोड़ लगाकर, twenty three lakh divided by one crore.
ट्वेंटी थ्री परसेंट कमा रहे हैं जी हम, बहुत अच्छी बात है, बढ़िया कमा रहे हो, ठीक है। क्वेश्चन ने कहा है कि हमारी जो एक्सपेक्टेड आरओआई है वो दो परसेंट बढ़ने वाली है, तो हमारी प्रपोज्ड आरओआई जो इन फ्यूचर हम कमाएंगे वो कितना कमाने वाले हैं, ट्वेंटी थ्री परसेंट में दो परसेंट बढ़ाकर ट्वेंटी फाइव परसेंट, इसका मतलब हम पच्चीस परसेंट कमाएंगे अब आगे, ठीक है। Revised capital employed, in future आपके पास कितना पैसा होने वाला है, वैसे ये चीज क्लियर है पर फिर भी मैं वर्किंग नोट में लिख रहा हूं जिससे रिवीजन में दिक्कत ना हो, इसकी नीड नहीं होती निकालने की। आपके पास अभी कितना पैसा है, वन करोड़, ये आपके पास एग्जिस्टिंग है, ठीक है। कितना पैसा आप बाजार से मंगवाने वाले हो, थर्टी लाख हम मंगवाने वाले हैं न्यू, ठीक है। अभी तक क्वेश्चन इसके आगे कुछ नहीं कहता था, वो कहता था भाई तीस लाख रुपए मंगवाएंगे बात खत्म। अब क्वेश्चन कह रहा है हम जो तीस लाख रुपए मंगवाएंगे उससे हम डिवेंचर को पे ऑफ करेंगे, तो डिवेंचर हैं दस लाख रुपए के, उन्हें रिडीम करने के लिए दस लाख रुपए देने पड़ेंगे, दस लाख रुपए आपके चले जाएंगे, Redemption of debentures. In short सिर्फ बीस लाख रुपए ही आपके बढ़ेंगे। तो अब आपके पास जो नई कैपिटल एम्प्लॉयड होगी वो एक करोड़ बीस लाख होगी, यानी आपका बिजनेस में अभी एक करोड़ रुपए लगा हुआ है, थर्टी लाख आप मंगवाने वाले हो, उसमें से दस लाख डिवेंचर को दे दोगे तो आपके पास एक करोड़ बीस लाख रुपए बचेंगे। ओके, स्टेटमेंट ऑफ एमपीएस, ये है क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट नंबर वन, दो रिक्वायरमेंट है। Statement of MPS, statement of MPS, particulars. पहला ऑप्शन है ऑल्टरनेटिव वन और टू लिखता हूं। पहले ऑप्शन में सारा पैसा लोन से, सेकंड ऑप्शन में कुछ इक्विटी से और कुछ लोन से, ठीक है।
अभी जो एफएम के अंदर चीजें चल रही हैं, वैसे बहुत सारे बच्चे को तो क्लियर हो रहा होगा कि क्या चल रहा है, पर अभी आपके लिए बिल्कुल नया सब्जेक्ट है। ये EBIT and EPS chapter आपके बेस बिल्डिंग के लिए है सिर्फ, कि आपको ईबीआईटी से ईपीएस तक जाना आ जाए। उसके बीच की जो जो चीजें आ रही हैं आप देख रहे हैं, कभी इंटरेस्ट की बात हम लेके बैठ जाते हैं, कभी नंबर ऑफ शेयर्स की लेके बैठ जाते हैं। धीरे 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 आपके अंदर पक्की हो जाएंगी। सेकंड थर्ड चैप्टर तक पहुंचते पहुंचते आप बहुत ही कंफर्टेबल हो जाओगे, हाईली कंफर्टेबल। और फिर EBIT EPS चैप्टर आपको ऐसा लगेगा जैसे चुटकियों पे, उंगलियों पे, क्वेश्चन देखते ही आंसर, क्वेश्चन देखते ही आंसर, बहुत आसान हो जाएगा। तो हमारा एक्सपेक्टेड ईबीआईटी या सीधे ईबीआईटी भी लिख सकते हैं कि इन फ्यूचर भाई आने वाले समय में हमारा ईबीआईटी कितना होगा, तो 25% हो जाएगी रेट, सबसे पहली चीज। और पैसा कितना लगा होगा बिजनेस में, 120 लाख, तो 30 लाख हम ईबीआईटी कमाने वाले हैं। Okay, 30 lakh less interest existing. Existing हमारे पास दो इंटरेस्ट हैं, अगर आप जाकर देखो, इसे नोट कर लीजिए, फिर बताता हूं आपको। आज क्वेश्चन ही चल रहे हैं अभी, तो कोई ऐसा वो नहीं है, बस आराम से क्वेश्चन करने हैं। इंटरेस्ट हमारे पास अगर मैं एग्जिस्टिंग जाकर देखूं तो एग्जिस्टिंग इंटरेस्ट मेरे पास ये डिवेंचर और लॉन्ग टर्म लोन है। तो डिवेंचर को हमने लास्ट ईयर अस्सी हजार रुपये का इंटरेस्ट दिया था, लॉन्ग टर्म डेट को टू लाख ट्वेंटी थाउजेंड का। अब हम आगे आने वाले समय की बात कर रहे हैं कि अगले साल क्या होगा, तो हम अगले साल तीस लाख रुपए मंगवाने वाले हैं स्टार्टिंग में ही। स्टार्टिंग में ही हम क्या करेंगे, डिवेंचर को पैसा पकड़ा के उनको अपने घर चल दे, जैसे ही पैसा आएगा आते के साथ डिवेंचर को पकड़ा देंगे। तो मुझे बताइए क्या आने वाले समय में डिवेंचर एग्जिस्ट करेंगे या नहीं? आंसर is no, debenture नहीं रहेंगे अब आगे, अब सिर्फ ये लॉन्ग टर्म लोन रहेगा। डिवेंचर को तो हम दस लाख दे के घर पे भेज देंगे। अभी तक इस तरीके की बात कभी नहीं आई थी कि हम किसी को पे ऑफ कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, ये इसमें नई चीज हमें देखने के लिए मिल रही है। तो एग्जिस्टिंग में मैं लिख रहा हूं डिवेंचर और इसके आगे लिख रहा हूं कांटा, डिवेंचर इंटरेस्ट कांटा। बताइए क्यों? क्योंकि ये तो पे ऑफ हो गए, ये बचे ही नहीं, ये तो गए, अब हमारी बैलेंस शीट से आउट हो चुके हैं। पहले हमारी बैलेंस शीट में यहां पर इक्विटी शेयर कैपिटल रिजर्व ऐसे डिवेंचर लिखे थे दस लाख रुपए के। अब हमने क्या किया है, हम हमने तीस लाख रुपए मंगवाए बैंक में Entry bank account debit to, जिस तरीके से लोन से मंगवाए तो टू लोन, और अगर इक्विटी और लोन से मंगवाए तो to equity share capital to loan, क्योंकि एक ऑप्शन में लोन से मंगवा रहे हो, एक में इक्विटी और लोन से मंगवा रहे हो। फिर इस पैसे से हमने क्या किया, डिवेंचर को हमने किया debit, debenture account debit to bank. <clears throat> हम बैंक से दस लाख रुपए डिवेंचर को देंगे, यहां पर हमारे बीस लाख रुपए बच जाएंगे और ये डिवेंचर यहां से चलता हो जाएगा। इसीलिए हमने क्या करा, हमारी पुरानी कैपिटल एम्प्लॉयड हंड्रेड लाख थी, उसमें सिर्फ बीस लाख रुपए ही बढ़ पाएंगे क्योंकि बैंक में एडिशनल बीस लाख रुपए ही आपके पास बचेगा और ये डिवेंचर रिडीम होके चले जाएंगे। अब बताइए, अगर आपका लोन रिडीम हो गया है तो क्या उस पर कोई इंटरेस्ट देना है? आंसर is no, तो डिवेंचर पे कोई इंटरेस्ट नहीं जाएगा। जो आपका पुराना लॉन्ग टर्म लोन है उस पर आपके दो लाख बीस हजार रुपए जो जा रहे हैं वो जाते रहेंगे क्योंकि वो लोन अभी चल रहा है। अगर वो पे ऑफ हो जाए तो उसका इंटरेस्ट भी बंद हो जाएगा। ये आपका चल रहा है अभी, ठीक है। न्यू नया लोन आप ले रहे हो ट्वेल्व परसेंट पर, ऑल्टरनेटिव वन में पूरे थर्टी लाख का लोन आपने लिया है डेट से, और ऑल्टरनेटिव टू में बीस लाख रुपए शेयर से मंगवाए हैं और दस लाख रुपए लोन से, तो दो ऑप्शन हो गए। ट्वेल्व परसेंट पहले वाले केस में जाएगा पूरे थर्टी लाख का लोन, तो थ्री सिक्सटी का इंटरेस्ट जाएगा, और सेकंड केस में दस लाख रुपए का लोन है तो वन ट्वेंटी का इंटरेस्ट जाएगा। पुराना वाला टू ट्वेंटी रहेगा, डिवेंचर का नहीं रहेगा क्योंकि डिवेंचर रिडीम हो चुके हैं, ठीक है। एक डाउट कुछ बच्चों का ये भी आता है कि सर डिवेंचर तो हम ईयर के एंड में रिडीम करेंगे। बच्चों ईयर के एंड में अगर रिडीम करना है तो हम स्टार्टिंग में पैसे क्यों मंगवाएंगे? ये जो भी हम पैसा मंगवा रहे हैं ये साल खत्म हो चुका है, हम आने वाले टाइम के लिए मंगवा रहे हैं। एफएम के अंदर पेपर पे जो भी काम हो रहा है ना वो फ्यूचर के लिए हो रहा है कि हमें फ्यूचर में क्या क्या करना है। तो हम आने वाले कमिंग ईयर्स में तीस लाख रुपए मंगवाएंगे। क्वेश्चन ये चल रहा है कि तीस लाख रुपए ऑल्टरनेटिव वन से मंगवाऊं या टू से मंगवाऊं, फिर जिससे भी मंगवाएं हम उसमें से दस लाख रुपए डिवेंचर को देके उन्हें घर चलता कर देंगे। तो फ्यूचर में डिवेंचर हमारी बैलेंस शीट में नहीं होंगे, इनकम स्टेटमेंट में उनका इंटरेस्ट भी नहीं आएगा। अर्निंग बिफोर टैक्स हमारी thirty lakh minus two twenty minus three sixty, twenty four lakh twenty thousand, और यहाँ thirty lakh minus two twenty minus one twenty, twenty six lakh sixty thousand. Okay, less tax, tax का रेट है फिफ्टी परसेंट, कहीं लिखा नहीं था, हमने ढूंढा था, कहाँ ढूंढा था सर? यहाँ पर। हमारा ईबीटी था बीस लाख रुपए, उस पर दस लाख का टैक्स चला गया था, तो इसका मतलब इनकम टैक्स फिफ्टी परसेंट था। ओके, तो ये हमारे पास आ गया जी fifty percent, twelve lakh ten thousand, thirteen lakh thirty thousand, Earning after tax twelve lakh ten thousand, thirteen lakh thirty thousand. Okay, कोई प्रेफरेंस शेयर क्वेश्चन में नहीं है। Divide by number of shares. Number of shares इस क्वेश्चन में बहुत आसान है। हमारे पास फाइव लाख शेयर्स हैं, सारा पैसा लोन से, कोई नया शेयर नहीं, फाइव लाख। सेकंड केस में हमारे पास फाइव लाख शेयर्स हैं और क्वेश्चन ने खुद बता दिया है कि वन लाख शेयर हम नए इशू कर रहे हैं, तो एक लाख शेयर इशू कर रहे हैं। आ जाओ जी, वन लाख और हो गए, सिक्स लाख हो गए। ये हमारे पास आ गया earning per share two point four two, two point two one six. तो टू वन सिक्स की जगह टू टू भी लिख सकते हैं, वरना टू वन सिक्स लिख लीजिए, ठीक है जी। अब पी रेशो दिया हुआ है, पी रेशो से मल्टीप्लाई करिए, एमपीएस आ जाएगा। क्वेश्चन ने कहा है अगर सारा पैसा लोन पे मंगवाओगे, अगर सारा पैसा लोन से मंगवाओगे यानी केस वन, तो हमारे पास पी रेशो एट हो जाएगा। अगर सारा पैसा लोन से मंगवाते हो तो। ऑल्टरनेटिव वन में हम सारा पैसा लोन से मंगवा रहे हैं, तो पहले केस में हमारा पी रेशो एट हो जाएगा। वैसे नॉर्मली हमारा पी रेशो टेन चल रहा है इस समय। ओके, तो पी रेशो यहाँ पर एट हो जाएगा, यहाँ पर टेन चल रहा है। ये हो गया twenty two point one six और two point four two into eight, ये हो गया नाइनटीन पॉइंट थ्री सिक्स। अगर हम देखें तो ईपीएस किसका ज़्यादा है? इसका। लेकिन अगर देखें एमपीएस किसका ज़्यादा है? सेकंड का। तो ईपीएस और एमपीएस में कभी भी लड़ाई होगी तो जीतेगा कौन? एमपीएस। तो हमारे को बताइए कौन सा प्लान लेना चाहिए? हमें प्लान नंबर टू लेना चाहिए। कंपनी शुड, क्वेश्चन ने कहा था एडवाइस देनी है, company should go with alternative two having higher MPS. बहुत ही सिंपल, बहुत आसान है। धीरे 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 आप लोगों को प्रैक्टिस होती जाएगी जैसे जैसे हम क्वेश्चन में बढ़ते रहेंगे आगे।
आप लोगों के लिए आसान होता चला जाएगा। इस क्वेश्चन में दो रिक्वायरमेंट थी, एक हम पूरी कर चुके हैं, दूसरी अब हम पढ़ेंगे कि आखिर दूसरी चीज ये पूछ क्या रहे थे। और ये दूसरी रिक्वायरमेंट के बाद में हमारा ये क्वेश्चन खत्म हो जाएगा। उसके बाद हम एक दो पीवाईक्यू देखेंगे इसी तरीके के, और ये पैटर्न खत्म। EBIT EPS में न्यू कंपनी एग्जिस्टिंग कंपनी दोनों खत्म हो जाएंगी। सेकंड पॉइंट पूछ रहा है, if it is assumed that there will be no change in PE ratio, अगर पीई रेशियो में चेंज ना हो यानी 10 है तो 10 ही रहे, if either of the two alternatives are adopted, चाहे आप दोनों में से कोई भी alternative low, would your advice still hold good और नॉट। तो अगर भाई if there is no change in PE ratio, तो ऐसी सिचुएशन में पीई रेशियो हो जाएगा 10, तो मैं यहां लिख देता हूं पीई रेशियो 10, then तब हमारे एमपीएस क्या होंगे वो हमें निकालने पड़ेंगे। MPS under alternative 1, MPS under alternative 2। Alternative 2 में तो देखो वही रहेगा क्योंकि ऑल्टरनेटिव 2 में तो पीई रेशियो 10 ही लिया था हमने। 2.42 का EPS, 2.216 का EPS, पीई रेशियो इसका तो 10 ही था और ये 22.16 आया था। अगर यहां भी पीई रेशियो 10 हो जाए तो इसका हो जाएगा 24.20। ऐसी सिचुएशन में ऑल्टरनेटिव 1 जीत जाएगा क्योंकि उसका एमपीएस ज्यादा है। और हमारी एडवाइस क्या हो जाएगी, in such situation company should go with alternative 1 having higher EPS, sorry MPS। ठीक है, कुछ बच्चे क्या करते हैं, स्पीड बढ़ा के देखते हैं, one point two x, two x, master बोल रहा है if there is no change in P higher higher MPS, हो गया जी खत्म। अरे क्या समझ में आता है उसमें। और बच्चे कहते हैं कि सर बिल्कुल क्लियर समझ में आ जाता है, जबकि मैं कोई स्लो नहीं पढ़ाता, आराम से पढ़ाता हूँ, पर बच्चे कहते हैं सर बिल्कुल बढ़िया समझ में आ जाता है, हम तो one point five x, two x ऐसे ऐसे देखते हैं। तो <clears throat> मेरी रिकमेंडेशन ये है कि ज़्यादा तेज भगा के ना देखें, आराम से देखें, कोर्स आराम से टाइमली ख़त्म हो जाएगा और आराम से आपको समझ में भी आना चाहिए। प्रॉपर होमवर्क करें। और अभी भी मैं बोल भी रहा हूँ ना, अभी भी कुछ बच्चे स्पीड में ही देख रहे होंगे और कह रहे होंगे कि कोई बात नहीं, मास्टर जो भी बोल रहा है कहने दो, हमें समझ में तो सब आ ही रहा है। तो बेटा थोड़ा सा मतलब अगर आप नॉर्मल स्पीड पे देखें तो बेहतर है। और ये जो टू एक्स वाले हैं वो वन पॉइंट टू एक्स पे आ जाओ, <clears throat> वन पॉइंट फाइव पे आ जाओ, टू पे देख लेते हो, कैसे देख लेते हो, नॉर्मल स्पीड ठीक है, आराम से देखो, कौन सी जल्दीबाजी, कहाँ जाना है जी, समझ में भी तो आना चाहिए। और कहते हैं समझ में भी आता है सर हमें सारा, पता नहीं भी बच्चे कैसे कर लेते हैं ये। बच्चे आजकल के तेज हैं बहुत। हमारे पास पीवाई क्यू में टोटल चार क्वेश्चन है सिमिलर, जिनमें से एक है PY Q four, fourteen. PY Q fourteen पे आइएगा, पेज नंबर है वन पॉइंट टू सिक्स। और इससे पहले पीवाई क्यू फोर्टीन से पहले आप आ जाओ, कंसेप्ट में लिखना, कंसेप्ट में जाइएगा, कंसेप्ट में एक नया फॉर्मूला सिखाता हूं आप लोग को। ये हमारे पास है पॉइंट नंबर एट, आ जाओ पॉइंट नंबर नाइन, कंसेप्ट में लिखिएगा, कंसेप्ट में एक नया फॉर्मूला सिखाता हूं आपको ईपीएस का, short formula of earning per share. जैसे हम ईपीएस का स्टेटमेंट बनाते हैं, इसका एक शॉर्ट फॉर्मूला भी होता है। शॉर्ट फॉर्मूला क्या है इसका? ईपीएस इक्वल्स टू होता है EBIT minus I one minus T minus PD divided by N. Here EBIT तो आपको पता ही है, आई का मतलब है इंटरेस्ट, टी का मतलब है रेट ऑफ टैक्स, पीडी का मतलब है प्रीफरेंस डिविडेंड और एन का मतलब है नंबर ऑफ इक्विटी शेयर।
ओके, इसको ऐसे ही लिख लीजिए, बात समझ में आएगी एग्जाम्पल से। ठीक है, EBIT माइनस आई ब्रैकेट में है, फिर वन माइनस टैक्स है, वन माइनस टी, फिर माइनस पीडी है और डिवाइड बाई एन है। ठीक है, ओके, एक एग्जाम्पल से बात मैं आपको समझाता हूँ, एग्जाम्पल में सारी चीजें ले लेता हूँ। जैसे मान लो हमारा जो EBIT है वो दस लाख रुपए है और जो हमारे पास डेट है, प्रीफरेंस शेयर है और इक्विटी है, वो साथ में लिख रहा हूँ। टैक्स रेट लिख देता हूँ, tax rate forty percent, EBIT ten lakh है, टैक्स रेट फोर्टी परसेंट है। हमारे पास ट्वेल्व परसेंट प्रीफरेंस शेयर्स हैं, ओके, और हमारे पास में टेन परसेंट पर डेट है और हमारे पास इक्विटी शेयर्स हैं, face value rupees ten each, preference share, debt और इक्विटी पचास लाख के ले लेता हूँ मैं ये सारे। नंबर ऑफ शेयर कर देता हूँ थ्री लाख, ये कर देता हूँ ट्वेल्व लाख और ये कर देता हूँ एट लाख रुपीज। ये रुपीज है, ये रुपीज है, ये रुपीज है, ये नंबर ऑफ शेयर है, equity shares three lakh shares. Calculate earning per share. Earning per share हमें यहाँ पर निकालना है। ठीक है, दुन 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 दुन, ला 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 ला। हम्म, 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 हम्म। जी, स्टेटमेंट ऑफ ईपीएस, जैसे हम लोग ईपीएस निकालते हैं पहले वैसे निकालते हैं। ऑल्टरनेटिव वन, Particulars, amount, EBIT कितना है आपका? टेन लाख लेस इंटरेस्ट आप कितना पे करोगे? Ten percent of twelve lakh, one twenty का आपका इंटरेस्ट चला जाएगा। ईबीटी आपके पास कितना बचेगा? Eight lakh eighty thousand. Tax का रेट है फोर्टी परसेंट, सिंपल है बिल्कुल, ये तो उंगलियों पर आपकी। तो ये हो गया थ्री फिफ्टी टू और माइनस करके आ गया आपके पास four twenty eight, eight lakh eighty thousand multiply four, three fifty two और five twenty eight, five twenty eight. ठीक है जी, ये हमारे पास आ गया अर्निंग आफ्टर टैक्स। इसमें से माइनस करेंगे प्रीफरेंस डिविडेंड जो कि है हमारे पास twelve percent of eight lakh, twelve percent eight lakh की शेयर कैपिटल है प्रीफरेंस, नाइन्टी सिक्स थाउजेंड। ये हमारे पास आ गया earning for equity four lakh thirty two thousand. Okay, इसे नंबर ऑफ शेयर से डिवाइड करेंगे। नंबर ऑफ शेयर्स हमेशा कौन से होते हैं? इक्विटी के। ठीक है, प्रीफरेंस शेयर्स के लिए कोई ईपीएस वगैरह नहीं निकाला जाता, सिर्फ इक्विटी के लिए निकलता है। Number of share three lakh share question ने हमें दिया हुआ है। लो जी, थ्री लाख शेयर्स हैं हमारे पास और हमारे पास अर्निंग पर शेयर निकल कर आ जाएगा EPS rupees one point four four. यही हम लोग करते आ रहे हैं, इसी तरीके से निकालते हैं, नोट कर सकते हैं आप लोग, सिंपल है बिल्कुल। कि सर ये तो हमें पूरी तरीके से क्लियर है बिल्कुल। अब हमारे पास ऑल्टरनेटिव टू, EPS equals to EBIT minus I one minus tax minus PD divided by N, यानी नंबर ऑफ शेयर। ये हमारे पास इसका फॉर्मूला है। पूरे स्टेटमेंट में जो आंसर आता है ये इस फॉर्मूले से एक ही बार में आ जाता है कि सर तो फिर हम स्टेटमेंट क्यों बना रहे हैं बार बार, और ये पहले फॉर्मूला समझेंगे, देखेंगे कैसा आ रहा है, और हम सर स्टेटमेंट क्यों बना रहे हैं बार बार। ऐसा होता है जब हमारे पास तीन प्लान, चार प्लान है, दो प्लान है, तो हमें बार बार नहीं लिखना पड़ता। स्टेटमेंट में क्या होता है, एक ही बार में लिख के बस लाइनें खींचनी है और आंसर आ जाता है और एक सीक्वेंस ही चलता रहता है। और अगर फॉर्मूले से लिखेंगे तो हमें हर ऑल्टरनेटिव के लिए फॉर्मूले लगाते रहने पड़ेंगे, तो वो थोड़ा लेंदी हो जाता है। एमपीएस के लिए फिर अलग से पहले ईपीएस निकालो, फिर ऐसी टेक्स्ट में लिखो, तो टेक्स्ट में लिखने के कंपैरेटिवली स्टेटमेंट आसान होता है। लेकिन अगर कोई एक ही ऑप्शन है, एक ही प्लान है, तो फॉर्मूला जल्दी काम कर देता है। लेकिन अगर मान लो तीन चार प्लान है, दो प्लान है, तो फिर स्टेटमेंट ज़्यादा सही रहता है। पर ये आपको अब आना जरूरी है क्योंकि हमारा जो अब अगला कंसेप्ट आने वाला है उसके लिए जरूरी है अब आपको सीखना, ठीक है। अब यहां से आप लोग नहीं लिखेंगे, मैं आपको लिखने का पूरा टाइम दूंगा। सबसे पहले हम लोग देखिए करते क्या है, हम ईबीआईटी है दस लाख रुपए, उसमें से इंटरेस्ट माइनस करते हैं और ईबीटी पे आ जाते हैं। क्या मैं कह सकता हूं ईबीटी का मतलब है ईबीआईटी माइनस इंटरेस्ट? यहां पर हम पहुंच गए, ईबीटी पे आ गए। आप लोग मत लिखना, मैं लिखने का पूरा टाइम दूंगा आपको, ये सब लिखने का टाइम दूंगा मैं आपको। अब देखिए ईबीआईटी है हमारा दस लाख, उसमें से हमने इंटरेस्ट माइनस किया वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, ये देखिए ब्रैकेट बन गया। क्या मैं कह सकता हूं ये फिगर आपकी हो गई है eight lakh eighty thousand, EBIT minus interest, ये एट एटी आ गया आपका, ठीक है। इसके बाद ये बोले वन माइनस टैक्स से इसको मल्टीप्लाई करना है, टैक्स का रेट है फोर्टी परसेंट, तो यहां पर फोर्टी परसेंट को हम लिखेंगे point four zero, thirty percent को पॉइंट थ्री, फोर्टी परसेंट को पॉइंट फोर, फिफ्टी परसेंट को पॉइंट फाइव, सिक्सटी परसेंट को point six, forty five percent है तो पॉइंट फोर फाइव, ठीक है। अब मुझे बताइए वन माइनस पॉइंट फोर का मतलब क्या हो गया, पॉइंट सिक्स। ये बेसिकली वन माइनस टी क्या कहता है, वन माइनस टी कहता है कि एक रुपए में से चालीस पैसे टैक्स चला जाएगा। फोर्टी परसेंट टैक्स है, इसका मतलब हर एक रुपए में से चालीस परसेंट टैक्स चला जाएगा। आपके पास कितना बचेगा, सिक्सटी पैसे। तो एक रुपए में से चालीस परसेंट टैक्स गया, सिक्सटी पैसे बचे। तो इसका मतलब ये वन माइनस पॉइंट फोर आपके सिक्सटी पैसे को रिप्रेजेंट कर रहा है हर एक रुपए में से, ठीक है। अब यहां पर आपके पास आपकी कमाई कितनी है बिफोर टैक्स, आपके पास EBIT minus interest eight lakh eighty thousand before tax कमाई है। इस कमाई का सिर्फ सिक्सटी परसेंट ही आपको मिलेगा, चालीस परसेंट गवर्नमेंट ले जाएगी। सिक्सटी परसेंट आपको मिलेगा, चालीस परसेंट गवर्नमेंट ले जाएगी आपका। अब जरा देखिए एक बार, इसको मैं हटा रहा हूँ। अब देखिए ये बेसिकली इसका जो मतलब आएगा ये आएगा eight lakh eighty thousand multiply by point six, five lakh twenty eight thousand आपके पास बचेगा गवर्नमेंट को टैक्स देने के बाद। ये है टैक्स देने से पहले आपका पैसा ईबीटी, ये है ईबीटी, और टैक्स देने के बाद ये जो पैसा है ये है आपका ईएटी, अर्निंग आफ्टर टैक्स, पांच लाख अट्ठाईस हजार आपके पास बचेगा। अच्छा, बच्चा कहता है कई बार कि सर वन माइनस टी क्यों लिखा है, सीधे हम पॉइंट सिक्स से मल्टीप्लाई कर लें, सीधे मल्टीप्लाई कर सकते हैं। ये FINANCIAL MANAGEMENT की जो थ्योरी लिखी गई उनमें फॉर्मूला लिखने का स्टाइल है कि वन माइनस टी लिखते हैं ये, कि हम सीधे एक बात बताओ, E B I T minus I आ गया हमारे पास, हमारे पास आ गया E B I T minus I, ये आ गया हमारे पास कि भाई दस लाख रुपए कमाए, वन ट्वेंटी चले गए, एट लाख एटी थाउजेंड बचे। तो बताओ सीधे माइनस चालीस परसेंट भी तो कर सकते हैं कि चालीस परसेंट टैक्स चला गया, पर थ्योरी जैसे लिखी गई, फॉर्मूले जैसे लिखे गए, वैसे ही ट्रेंड में चलते रहते हैं। तो पूरे स्टडी मैट में आपको टैक्स सीधे माइनस नहीं करेंगे, वन माइनस टी लिखेंगे, ये तरीका है। तो हमें भी इसी तरीके से लिखना है वरना हमें नंबर नहीं मिलेंगे। ओके, तो अब हमारे पास जरा देखिए टेन लाख में से वन ट्वेंटी गया, ये हम आ गए थे E B I T minus I पर। हम इसकी मल्टीप्लाई, हम सीधे चालीस परसेंट टैक्स माइनस नहीं करेंगे, बल्कि हम इसकी मल्टीप्लाई करेंगे वन माइनस टैक्स से। तो इसकी मल्टीप्लाई वन माइनस टैक्स से करने के बाद आप यहां पहुंच जाएंगे E B I T minus I multiply by one minus tax, ये आपके पास अर्निंग आफ्टर टैक्स आ जाएगा। तो E B I T minus I से आप एट एटी पे पहुंचे थे, देखिए ten lakh minus one twenty. अब आप इसको पॉइंट सिक्स से मल्टीप्लाई कर दो तो आपके पास आ जाएगा five lakh twenty eight thousand. तो हम अर्निंग आफ्टर टैक्स पे पहुंच गए। इसके बाद इसमें से माइनस करते हैं प्रीफरेंस डिविडेंड जो नाइन्टी सिक्स थाउजेंड है, माइनस नाइन्टी सिक्स थाउजेंड, ठीक है। माइनस नाइन्टी सिक्स थाउजेंड करते ही आपकी कमाई कितनी बची, eight eighty minus forty percent tax चला गया, माइनस नाइन्टी सिक्स थाउजेंड, आपकी कमाई बची four lakh thirty two thousand. तो four lakh thirty two thousand आपको कहाँ दिख रहा है, अर्निंग फॉर इक्विटी, ये आपके पास यहां पर वैल्यू है E B I T minus I one minus tax minus preference dividend. हमेशा जो माइनस करने वाली फिगर है पहले मल्टीप्लाई होंगी ये, उसी के बाद में माइनस होगा। तो कभी भी प्लस या माइनस होता है उससे पहले मल्टीप्लाई या डिवाइड का काम करते हैं, तो पहले मल्टीप्लाई होगा उसके बाद माइनस होगा। तो हम यहां पर पहुंच जाएंगे E B I T minus I one minus T minus P D four thirty two पर पहुंच गए हम। अब बताइए इस फोर थर्टी टू को क्या करना है, divide by number of share three lakh, इसके लिए डिनोमिनेटर में एन है, डिवाइड बाई थ्री लाख, और हमारे पास ईपीएस की वैल्यू आ जाएगी। अब जरा इसको सोल्व करके देखिए, ten lakh minus one twenty eight lakh eighty thousand आ गया, One minus T sixty percent आ गया, minus ninety six thousand divide by three lakh, और ये हमारे पास आ गया eight eighty multiply point six minus ninety six thousand, four lakh thirty two thousand आ गया हमारे पास। मैं इसको आगे लिखता भी हूँ ऐसे ही, four lakh thirty two thousand आ गया हमारे पास, divide by three lakh shares, और ईपीएस की वैल्यू आ गई आपके पास वन पॉइंट फोर फोर। तो मैंने तो मल्टीपल लेयर्स में किया है, आप इसी के आगे सीधे लिख सकते हैं वन पॉइंट फोर फोर, पर पहले समझना जरूरी है, इसलिए मैंने तोड़ तोड़ के लिखा है। तो आप इसे नोट करिए, वो जो ऊपर मैंने मार्किंग करवाई है अभी वो भी नोट करवाऊंगा, इसे नोट कर लीजिए, इसे नोट करिए, फिर ऊपर की मार्किंग भी नोट करवाता हूं आप लोगों को। बात समझ में आ रही है ना आपको कैसे चल रहा है ये? EBIT minus I EBT पे पहुंच गए, वन माइनस टी से मल्टीप्लाई करके ईएटी पे पहुंच गए, पीडी माइनस करके अर्निंग फॉर इक्विटी पे पहुंच गए। बस अर्निंग फॉर इक्विटी को डिवाइड कर दो नंबर ऑफ शेयर से और आपके पास आ जाएगा ईपीएस। तो ये फॉर्मूला हम लगा सकते हैं EBIT minus I one minus T minus PD by N. ऊपर की मार्किंग का भी मैं आपको दे रहा हूं अभी नोट करने के लिए जो मैंने करी है। हम्म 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 हम्म, ला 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 ला। हम्म, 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 हम्म। ठीक है, जिंदगी का सफर है ये कैसा सफर, कोई समझा नहीं कोई जाना नहीं। हम्म, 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 हम्म। ये ऊपर की मार्किंग नोट कर लीजिए। ईबीटी के आगे लिख लीजिए कि ईबीआईटी माइनस आई किया तो ईबीटी पे पहुंच गए। ईएटी के आगे लिख लीजिए ईबीआईटी माइनस आई में वन माइनस टी मल्टीप्लाई किया तो ईएटी पे पहुंच गए, और EBIT minus I one minus T minus PT से अर्निंग फॉर इक्विटी पे पहुंच गए। बस नंबर ऑफ शेयर से डिवाइड करो और काम खत्म हो जाएगा। ओके, ये मार्किंग कर लीजिए। फिर हम जाएंगे पी वाई क्यू फोर्टीन पर। ला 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 ला। हम्म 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 ला ला ला। ठीक है, आ जाओ पीवाई क्यू फोर्टीन पे चलते हैं। पेज नंबर था पीवाई क्यू फोर्टीन में one point two six, page number one point two six, PYQ fourteen. Earning before interest and tax of a company are four lakh fifty thousand. Currently the company has eighty thousand equity shares of ten each. Eighty thousand shares हैं अभी। रिटेन्ड अर्निंग ट्वेल्व लाख है। It pays annual interest one lakh twenty thousand on twelve percent debenture, यानी दस लाख के डिवेंचर भी हैं। वन ट्वेंटी का इंटरेस्ट जा रहा है ट्वेल्व परसेंट से, तो दस लाख रुपए का लोन भी है। तो इनके पास अभी एटी थाउजेंड शेयर्स हैं दस रुपए वाले, एट लाख तो इक्विटी शेयर कैपिटल हो गई, ट्वेल्व लाख रिटेन्ड अर्निंग हो गई और टेन लाख का इनके पास डिवेंचर हो गया। The company propose to take up an expansion scheme for which it needs additional funds of six lakh, छह लाख रुपए के नए फंड चाहिए इनको। It is anticipated that after expansion the company will be able to achieve the same rate of return on investment as at present. जितना पहले कमा रहे थे उतना ही अब कमा रहे हैं। तो बताइए, बिल्कुल बी क्यू टेन के जैसा हो गया। पहले हम current return on capital employed निकालेंगे। अब आपके लिए ज-, आसान होने वाली चीज है। जरा मुझे बताओ कैपिटल एम्प्लॉयड अभी कितनी है? एटी थाउजेंड शेयर दस रुपए के हैं, आठ लाख रुपए शेयर्स के हो गए। रिटेन्ड अर्निंग के बारह लाख रुपए हैं, ठीक है। लोन कितना हो गया? दस लाख रुपए के डिवेंचर हो गए, तो हमारे पास थर्टी लाख रुपीज की कैपिटल एम्प्लॉयड हो गई। कमा कितना रहे हैं? फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड, तो फिफ्टीन परसेंट हो गया। Four lakh fifty thousand divide by thirty lakh, fifteen percent कमा रहे हैं। सेम रिटर्न आगे भी कमाएंगे। तो हमें क्या करना पड़ेगा? कैपिटल एम्प्लॉयड निकाल के दिखानी पड़ेगी और रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट निकाल के दिखाना पड़ेगा, वही कंटिन्यू रहेगा आगे। It can raise fund either through debt of twelve percent per annum और by issuing equity share at par. ये ट्वेल्व परसेंट के रेट से डेट को इशू भी कर सकते हैं और पार पर भी। टैक्स रेट फोर्टी परसेंट है, ठीक है। Compute the earning per share if additional funds were raised through debt और additional funds were raised by equity shares. तो लोन से पैसा मंगवाएं और इक्विटी से पैसा मंगवाएं तो ईपीएस निकालना है। इसके बाद में ईपीएस निकालने के बाद में एक ही आगे एडवाइस मांग रहे हैं, उस एडवाइस पे हम आएंगे भी बाद में। दस नंबर का क्वेश्चन दस नंबर में दिया है, आ जाइए। सबसे पहले तो हम ईपीएस निकालते हैं दोनों केस में। आ जाओ, पीवाईक्यू फोर्टीन वर्किंग नोट बना लेते हैं पहले।
क्या एग्जाम में सर वर्किंग नोट बना सकते हैं पहले? बिल्कुल, वर्किंग नोट आप मेन आंसर से पहले बाद में कहीं भी बनाइए, वर्किंग नोट कहीं भी बना सकते हैं, जहां जरूरत पड़े वहां बनाइए, कोई इशू नहीं है। तो हमारे पास पहला working note, existing capital employed आपकी आखिर कितनी है? Existing capital employed, equity share capital eighty thousand shares हैं, दस रुपये face value, eight lakh. Reserve and surplus या रिटेन्ड अर्निंग जो भी बोलेंगे, ट्वेल्व लाख की भैया ये भी है आपके पास। और एक आपका डेट चल रहा है डिबेंचर, जिस पर वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड का हम इंटरेस्ट दे रहे हैं, ट्वेल्व परसेंट का रेट है, तो दस लाख रुपए का लोन है, उस पर ट्वेल्व परसेंट से वन ट्वेंटी का इंटरेस्ट जा रहा है। कैपिटल एम्प्लॉयड हो गई थर्टी लाख। ये हमारी एग्जिस्टिंग कैपिटल एम्प्लॉयड हो गई। हमारी जो EBIT है वो क्वेश्चन ने दिया है फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड का हमारा EBIT है, तो हमारी एग्जिस्टिंग ROI कितनी आई? Four lakh fifty thousand EBIT, thirty lakh के कैपिटल एम्प्लॉयड पर फिफ्टीन परसेंट। सर आपने फॉर्मूला नहीं लिखा, वर्किंग नोट में फॉर्मूला स्किप किया जा सकता है, बाकी लिखना चाहिए कायदे में। ओके, अब हमारी प्रपोज्ड EBIT, proposed ROI कितना होगा? क्वेश्चन ने कहा जी प्रपोज्ड ROI और करंट ROI same है, तो वो भी फिफ्टीन परसेंट ही रहेगा, कोई चेंज ही नहीं है। प्रपोज्ड ROI लिखने की जरूरत नहीं थी, ऐसे लिख रहा हूं मैं तो। ओके, अब इन्हें छह लाख रुपए की जरूरत है और पैसा या तो डेट से मंगवाना है ट्वेल्व परसेंट से, या इक्विटी शेयर इशू करने हैं पार पर, यानी दस रुपए का एक शेयर, उसमें EPS निकाल के दिखाना है बस। ठीक है, तो हमारी रिक्वायरमेंट नंबर ए है ये, स्टेटमेंट ऑफ EPS नहीं, रिक्वायरमेंट नंबर ए नहीं है, statement of EPS. Earning per share तक ही जाना है। दस नंबर में दिया है क्वेश्चन, बढ़िया, दस नंबर मिल गए बच्चों को, छोटा सा स्टेटमेंट बनेगा, दस नंबर जेब में आ जाएंगे। पर्टिकुलर्स, पहला ऑप्शन है डेट से पैसा मंगवाओ और दूसरा ऑप्शन है इक्विटी से पैसा मंगवाओ। ठीक है जी, EBIT हमारा कितना होगा? Fifteen percent of thirty six lakh. Thirty six lakh कैसे हो गया सर? देखो थर्टी लाख तो तुम्हारे पास अभी है पैसा, और नया पैसा कितना मंगवा रहे हो? सिक्स लाख, तो थर्टी लाख एग्जिस्टिंग और सिक्स लाख नया, थर्टी सिक्स लाख हो गया।
Five lakh forty thousand. ठीक है, ये हमारा ईबीआईटी आ गया। Less interest existing, existing interest one lakh twenty thousand जा रहा है, क्वेश्चन ने खुद बताया हुआ था, सीधे लिख सकते हैं। न्यू, न्यू है जी आपके पास में ट्वेल्व परसेंट का रेट है और छः लाख रुपए लोन से हम ले लेंगे। सिक्स लाख की एक्सपेंशन करनी है तो सेवेंटी टू थाउजेंड का इंटरेस्ट और जाएगा, यहाँ पर इक्विटी में कुछ नहीं जाएगा। Earning before tax four twenty, three forty eight, okay. Less tax, tax का रेट फोर्टी परसेंट दिया है, one three nine two hundred, one six eight triple zero. Earning after tax two fifty two, two lakh eight thousand eight hundred. Earning after tax तक पहुंच गए। कोई प्रेफरेंस शेयर्स नहीं है, divided by number of shares. अभी इनके पास कितने शेयर्स हैं? Eighty thousand. Eighty thousand shares हैं, सारा पैसा लोन से मंगवाया है, कोई नया शेयर नहीं। एटी थाउजेंड शेयर्स हैं, प्लस पार पे इशू कर रहे हैं, छह लाख रुपए चाहिए, सिक्सटी थाउजेंड शेयर्स और इशू होंगे तो one lakh forty thousand shares आपके पास हो जाएंगे। ईपीएस पूछा था, ईपीएस तक पहुंच गए। Two point six one, one point eight zero, ठीक है जी, two point six one, one point eight zero, ये हमारा ईपीएस आ गया। क्वेश्चन ने यही पूछा था कि भाई ईपीएस बता दो कितना आएगा, इतना नोट कर लीजिए। सिंपल है बिल्कुल, बहुत आसान है।
ये क्वेश्चन मैं होमवर्क में देता आप लोगों को, लेकिन इसकी एक ऐसी लाइन है, देखो किसी भी क्वेश्चन में अगर एक इतनी सी भी लाइन ऐसी होगी जो मुझे समझानी चाहिए तो टाइम कितना भी लगे वो मैं करवाऊंगा ही करवाऊंगा, वो छोड़ नहीं सकते। इसकी इतनी छोटी सी एक बात है, इतनी छोटी सी लाइन है जिसके लिए मैं पूरा क्वेश्चन कर रहा हूं। इस क्वेश्चन में दम तो बिल्कुल भी नहीं है, इससे ज्यादा बेहतर क्वेश्चन तो हम कर चुके हैं, ये होमवर्क में दे सकता था पर क्यों नहीं दिया, अभी आपको समझ में आएगा ये। आ जाइए, मैं इस क्वेश्चन का जो ईपीएस है वो मान लेता हूं कि हमारी फर्स्ट रिक्वायरमेंट है, रिक्वायरमेंट नंबर वन है जी। इसकी एक दूसरी रिक्वायरमेंट है, वो दूसरी रिक्वायरमेंट क्या है जरा वो देखिए। Advise whether the company should go for expansion, advise whether the company should go for expansion plan and which source of finance should be preferred. ये लाइन लिखी हुई है। तो which source of finance should be preferred, बच्चा सीधा आएगा और बताएगा ये लो जी 2.61 जाता है, 2.61 पे चले जाओ। भाई आप लोग भी तो यही सोच रहे हैं यही होगा, यही है, सही आंसर भी यही है, 2.61 पे जाना है। लेकिन इसमें एक और बात है, आज तक अभी तक किसी भी क्वेश्चन में ये बात नहीं पूछी गई, ये कौन सा सोर्स ऑफ फाइनेंस लें ये तो पूछ लेते हैं कई बार एडवाइस दो, लेकिन ये बात जो इन्होंने पूछी है ना, whether the company should go for expansion plan, इसका मतलब है क्या कंपनी को एक्सपेंशन करनी चाहिए या नहीं, यानी कंपनी को ये 6 लाख रुपए मंगवाने भी चाहिए या नहीं। 30 लाख रुपए हैं, 450 कमा रहे हो, क्या हम 6 लाख रुपए मंगवाएं या जैसे बिजनेस चल रहा है वैसे ही चलाते रहें? हमारी दिल्ली में ब्रांच है, क्या हम मुंबई में खोलें या दिल्ली में ही चलाते रहें? ओके, ये इसके अंदर पॉइंट बिल्कुल नया है, ये इंपॉर्टेंट है कि क्या हमें एक्सपेंशन प्लान करना चाहिए या नहीं। इसके लिए क्या करना होगा अब जरा देखिए। एडवाइज दो पार्ट में टूटेगी। First, whether the company should whether the company should go for expansion.
क्या कंपनी को एक्सपेंशन पर जाना चाहिए या नहीं? ठीक है, अब मुझे आप लोग बताओ कि हम कैसे डिसाइड करें एक्सपेंशन पे जाना चाहिए या नहीं। हमें ये तो पता है कि एक्सपेंशन के बाद डेट हमें 2.61 ईपीएस देगा और इक्विटी प्लान 1.80 देगा, तो डेट प्लान पे जाइए, जाना चाहिए एक्सपेंशन के बाद, ये बात तो हमें पता है। लेकिन हमें एक्सपेंशन करना है या नहीं करना है ये कैसे डिसाइड करते हैं, ये तो सर अभी तक हमने सीखा ही नहीं। आ जाइए सीखते हैं। इस सिचुएशन में हम क्या करते हैं, हम निकालते हैं एग्जिस्टिंग ईपीएस कितना है, एग्जिस्टिंग अर्निंग पर शेयर। तो आपका अभी कितना कमा रहे हो पहले वो बताओ, फिर बताएंगे कि एक्सपेंशन करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। तो एग्जिस्टिंग ईपीएस, अब स्टेटमेंट तो बनाएंगे नहीं हम, पूरा शॉर्ट में करना है तो बताइए फॉर्मूला लगा देते हैं, EBIT minus I one minus tax, preference shares नहीं है तो पीडी माइनस करने की कोई जरूरत नहीं है, प्रीफरेंस शेयर इस क्वेश्चन में नहीं है, डिवाइड बाई एन। आराम से देखना आप पहले। ईबीआईटी अभी आपका कितना है, four lakh fifty thousand. Statement भी बना सकते हो आप, लेकिन एक ही सिंगल लाइन का बनेगा। फोर फिफ्टी का ईबीआईटी, अभी इंटरेस्ट कितना दे रहे हो, वन ट्वेंटी, थर्टी लाख के अंदर ही है हम अभी, हमने एक्सपेंशन नहीं करी तो क्या होगा, तो एक्सपेंशन अगर आपने नहीं करी तो फोर फिफ्टी का ईबीआईटी है, वन ट्वेंटी का इंटरेस्ट है, फोर्टी परसेंट टैक्स, तो नंबर ऑफ शेयर एटी थाउजेंड है, ईपीएस आ जाएगा आपके पास। तो वन ट्वेंटी का interest, one minus tax, number of share से एटी थाउजेंड। बताइए एग्जिस्टिंग ईपीएस है कितना, इसका मतलब आप आज की डेट में कितना कमा रहे हो जो तीस लाख रुपए आपने बिजनेस में लगा रखे हैं एक शेयर पर। फोर फिफ्टी माइनस वन ट्वेंटी, चालीस परसेंट टैक्स चला गया, one ninety eight divide by eighty thousand. अभी हम कमा रहे हैं two point four seven five पर शेयर। तो आपकी अभी की जो कमाई है वो two point four seven five पर शेयर है। ठीक है, अब मुझे बताइए एक्सपेंशन के बाद, एक्सपेंशन के बाद आपकी कमाई बढ़ रही है या नहीं बढ़ रही। मैं आपको बताता हूं, अगर एक्सपेंशन के बाद हमारा यहां पर आ रहा होता two point four zero, two point six one नहीं होता, टू पॉइंट फोर जीरो होता। अब मुझे बताइए एक्सपेंशन के बाद अगर फर्स्ट ऑल्टरनेटिव लें तो टू पॉइंट फोर जीरो कमाएंगे, सेकंड ऑल्टरनेटिव लें तो वन पॉइंट एट जीरो कमाएंगे। तो भाई क्यों करें ऐसा काम, एक्सपेंशन करें क्यों? अभी टू पॉइंट फोर सेवन कमा रहे हैं, कल को टू पॉइंट फोर जीरो कमाएंगे, जब आज ही ज्यादा कमा रहे हैं तो फिर क्यों बिना बात के करें। प्रैक्टिकल बात हो गई। यहां पर आ गया टू पॉइंट सिक्स वन एक प्लान में, तो अब हमारा आंसर होगा yes, company should go for expansion having higher EPS in expansion plan than current EPS. आप समझे, ये, ये बात किसी क्वेश्चन में नहीं थी। अब इतनी छोटी सी बात पे दस नंबर क्वेश्चन ऐसे ही नहीं दे रहा, कुछ ना कुछ पॉइंट था इसलिए दे रहा है। तो हमें ये निकालना था भाई हमारा अभी का ईपीएस इतना है और हमें एक्सपेंशन प्लान पर जाना चाहिए। अब दूसरा पूछा था इन्होंने कि कौन सा प्लान सेलेक्ट करना चाहिए, वो बिल्कुल सिंपल है, and should select alternative one having highest EPS. तो हमारा जो फ्यूचर में ईपीएस होगा वो two point four seven five से ज़्यादा होगा, बिल्कुल उस पर जाना चाहिए। <clears throat> और ऑल्टरनेटिव वन पे चाहिए जाना चाहिए। ऑल्टरनेटिव वन में हमारे पास सारा पैसा हम डेट से मंगवा रहे थे, उस प्लान पे हमें जाना चाहिए। ये क्वेश्चन मैं होमवर्क में देता, अब मुझे बताओ अगर ये क्वेश्चन मैं होमवर्क में देता तो ये वाला पॉइंट आप स्किप कर देते, ये चीज़ समझ में ही नहीं आती। आप सीधे क्या करते, जल्दी से ईपीएस निकाला और ईपीएस निकालने के बाद में खटैक से आप क्या करते, जिसका ईपीएस जाता है उसे सेलेक्ट कर लो। ऐसी सिचुएशन में दस में से आपको छह नंबर मिल जाते, छह से सात नंबर मिल जाते, पर तीन नंबर तो कटते। हमें एक भी नंबर कटवाना नहीं है। एफएम पचास नंबर का है तो एफएम में पचास चाहिए, एसएम पचास का है तो उसमें पचास चाहिए, हमें तो पूरे सौ चाहिए, इससे कम का काम है ही नहीं। और हम इस तरीके से पढ़ रहे हैं, इस तरीके से चल रहे हैं, इससे कम आएंगे भी नहीं। स्टडी मैट का एक एक पॉइंट, एक एक कंसेप्ट, आरटीपी का, एमटीपी का, एग्जाम में आए हुए क्वेश्चंस का, उसके अलावा कुछ बेस क्वेश्चन भी, इसके बाहर से क्या बनेगा, सारे कंसेप्ट आ गए। अब आईसीआई कुछ भी कर ले आपसे क्वेश्चन बनेगा। बस जैसे मैं बता रहा हूं कि क्वेश्चन साथ के साथ करिए, होमवर्क वाला क्वेश्चन करिए और हर क्लास के बाद जो भी पढ़ाया गया उसको रीड कर लीजिए, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा और कुछ नहीं चाहिए आपसे, बस इतना ही। ये पेपर बहुत आसान है और बहुत स्कोरिंग है, बहुत स्कोरिंग, ठीक है। सेकंड ग्रुप में कॉस्टिंग से ज्यादा स्कोरिंग तो कोई है ही नहीं, क्योंकि वो पूरा सौ नंबर न्यूमेरिकल है। उसके बाद में एफएम और एसएम स्कोरिंग है, क्योंकि एसएम में भी पूरे नंबर मिल जाते हैं और एफएम पूरा पचास नंबर का न्यूमेरिकल है, उसमें ही पूरे उठा सकते हो। ऑडिट के अंदर सौ नंबर स्कोर नहीं होते, ऑब्वियस सी बात है, थ्योरी पेपर है उसमें तो थोड़े कम होंगे। तो कॉस्टिंग पूरे सौ नंबर दिलवा सकता है, उसके बाद एफएम पूरे पचास दिलवा सकता है। एसएम में भी नंबर नहीं कटते, उसमें भी नंबर पूरे मिल जाते हैं। तो ये कॉस्टिंग बहुत स्कोरिंग है, उसके बाद एफएम एसएम बहुत स्कोरिंग है, उसके बाद में आपका ऑडिट है, सेकंड ग्रुप इसी सीक्वेंस में। ओके, पीवाईक्यू फोर्टीन के बाद हमारे पास है पीवाईक्यू फिफ्टीन, आ जाएगी। ये अच्छा क्वेश्चन है पीवाईक्यू फिफ्टीन।
हमारे पास क्वेश्चन में क्या होता था, EBIT से शुरू होकर ईपीएस तक जाते थे। इन्होंने क्या करा, ये बोले हम EBIT से शुरू नहीं करते, हम सेल से शुरू करेंगे। तो मैंने आपको सेल से शुरू करने के अंदर स्टार्टिंग में कंसेप्ट में एक स्टेटमेंट बनवाया था कि सेल से शुरू होकर कैसे पहुंचेंगे। ये था बिल्कुल स्टार्टिंग का प्रोफॉर्मा था कि अगर सेल से चलें तो क्या होगा, पहले सेल लिखो, उसमें से वेरिएबल खर्चे माइनस करो, कंट्रीब्यूशन आ जाएगा, उसमें से फिक्स खर्चा माइनस करो, फिर आपके पास EBIT आ जाएगा। तो सेल में से वेरिएबल कॉस्ट गया, कंट्रीब्यूशन, फिक्स्ड कॉस्ट गया, EBIT. यहां से हमें क्वेश्चन मिलता था। फिर EBIT के आगे का तो सिस्टम आपको पता है। तो ये जो PYQ 15 है, ये PYQ 15 sale से लेकर चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है हमें, कहीं से भी लेके चलो। पढ़ते हैं। The particulars related to Raj Limited for the year ended thirty first March two thousand twenty two are given as follow. जी बताइए, आउटपुट वन लाख यूनिट है, units at normal capacity, normal capacity पे वन लाख यूनिट हम बनाते हैं। Okay, selling price per unit चालीस रुपए है, फोर्टी रुपीज में एक यूनिट बिकती है। वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट बीस रुपए है, ठीक है। फिक्स्ड कॉस्ट हमारी दस लाख रुपए है। The capital structure of the company as on thirty first March twenty two is as given below. Equity share capital one lakh share हैं दस रुपए के दस लाख। रिजर्व एंड सरप्लस, ये नीचे है बेसिकली अगली लाइन में है, रिजर्व एंड सरप्लस फाइव लाख है और करंट लाइबिलिटीज फाइव लाख है। तो इसका मतलब हमारे ऊपर कोई लोन नहीं है। ये देखिए इक्विटी शेयर है, रिजर्व एंड सरप्लस है, करंट लाइबिलिटी है, लोन कोई नहीं दिख रहा अभी हमारे ऊपर। Okay, RJ Limited has decided to undertake an expansion project to use the market potential that will involve twenty lakh rupees. हम बीस लाख रुपए बिजनेस में और लगाने की सोच रहे हैं। The company expect an increase in output by fifty percent. इससे हमारा आउटपुट फिफ्टी परसेंट बढ़ जाएगा। तो आपका आउटपुट अभी कितना है, वन लाख यूनिट, फिफ्टी परसेंट बढ़ जाएगा तो आपका आउटपुट हो जाएगा वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। तो अब हम one lakh fifty thousand units बेचा करेंगे, ठीक है। Fixed cost will be increase by five lakh. हमारी जो फिक्स्ड कॉस्ट है अभी दस लाख है, वो इन फ्यूचर फिफ्टीन लाख हो जाएगी। Okay, and variable cost per unit will be decrease by fifteen percent. Variable cost per unit का खर्चा पंद्रह परसेंट गिर जाएगा, यानी ये जो वेरिएबल कॉस्ट हमारे पास बीस रुपए है, फिफ्टीन हो गया इसका तीन रुपए, सेवनटीन रुपीज पर यूनिट रह जाएगी है। Okay, the additional output can be sold at existing selling price, मतलब सेल प्राइस को नहीं छू रहे, सेल प्राइस चालीस से चालीस रहेगा, without any adverse impact on the market. Okay, तो इन्होंने यूनिट कितनी बिकेंगी, वेरिएबल कॉस्ट कितनी है, फिक्स्ड कॉस्ट कितनी है, ये सब बता दिया हमें, कोई बात नहीं।
कह रहे हैं the following alternative scheme for the financing the project proposed expansion programme are planned. हमारे को टोटल बीस लाख रुपए की जरूरत है। Alternative one two three, alternative one में डेट होगा फाइव लाख का, बाकी बैलेंस इक्विटी से आएगा, यानी पंद्रह लाख इक्विटी से। सेकंड में टेन लाख टेन लाख हो जाएगा, थर्ड में फोर्टीन लाख और इक्विटी से सिक्स लाख हो जाएगा। तो ये तीन हमारे पास ऑप्शन हो गए, alternative one two three. Slab wise interest rate for fund borrowed is as given below. Slab दे दिया डेट के लिए कि इंटरेस्ट कैसे लगेगा, फाइव लाख तक टेन परसेंट, फाइव लाख से और दस लाख तक पंद्रह परसेंट और दस लाख से ऊपर बीस परसेंट, जैसे हमने B Q one two three में किया था कि स्लैब वाइज इंटरेस्ट दे देंगे। Current market price per share is two hundred rupees, share का प्राइस दे दिया तो इससे नंबर ऑफ शेयर निकाल लेंगे हम। जैसे पंद्रह लाख रुपए मंगवाने हैं तो डिवाइड बाई दो सौ रुपए का एक शेयर, नंबर ऑफ शेयर आ जाएंगे, कितने इशू होंगे। Find out which of the above mentioned alternative would you recommend for Raj Limited with reference to EPS. EPS निकालकर हमें बताना है, assuming a corporate tax rate forty percent. तो दस नंबर के लिए ऐसे बड़ा सा बना दिया, आसान है बहुत, इसमें कोई टेक्निकल पॉइंट नहीं है। आ जाइए एक बार करते हैं, देखते हैं किस तरीके से होगा। पीवाईक्यू फिफ्टीन, बस इसमें और बाकी क्वेश्चन में क्या फर्क रहेगा कि ये स्टार्ट ईबीआईटी से नहीं होगा, ये सेल से होगा। आ, इसमें वैसे वर्किंग नोट की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी जिससे आपको रिवीजन में दिक्कत ना हो तो मैं वर्किंग नोट में चीज़ें लिखा देता हूँ कि अब यूनिट्स हमारी कितनी होने वाली हैं, हमारी वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट कितनी होगी, और हमारे पास बेसिकली फिक्स्ड कॉस्ट कितनी हो जाएगी। तीन चीज़ें बदली हैं इन्होंने, तो वो तीनों मैं लिख देता हूँ आपको, आसानी रहेगी। Working note first, proposed sale, अभी वन लाख यूनिट है आपकी, ये फिफ्टी परसेंट बढ़ जाएंगी, one lakh fifty thousand units. Proposed variable cost per unit, अभी ट्वेंटी रुपीज पर यूनिट है, फिफ्टीन परसेंट कम होना है, रुपीज सेवनटीन पर यूनिट हो जाएगा। क्वेश्चन जैसे कहे वैसे बस चीज़ों को लिखना है हमें और कुछ नहीं। प्रपोज्ड फिक्स्ड कॉस्ट अभी दस लाख रुपए थी, क्वेश्चन ने कहा था फाइव लाख बढ़ जाएगी, फिफ्टीन लाख हो जाएगी। ये नहीं भी लिखते तो भी चलता, बहुत कॉमन सी बातें थी। Statement of earning per share, एक मिनट ऊपर करूंगा मैं अभी, ज्यादा बड़ा स्टेटमेंट मत बनाइएगा, कोई खास ज्यादा चीजें नहीं आएंगी इसमें।
Particulars, alternative one, alternative two, alternative three. Okay, ठीक है, ऑल्टरनेटिव वन टू थ्री आ गए हमारे पास। Sale one lakh fifty thousand units, sale price forty rupees per unit है। सिक्सटी लाख की तो आपकी सेल हो गई। क्वेश्चन इस चीज में आपको कभी घुमाएगा नहीं, वैसे तो जनरली ईबीआईटी देते हैं, पर अगर ऐसा दिया है तो सारी चीजें आपको बताएगा। इसमें हम कुछ भी खास हमने नहीं किया, सब कुछ दिया हुआ है, बस स्टेटमेंट थोड़ा बड़ा हो जाएगा, उसके लिए फिर आपको दस नंबर भी तो दे रहा है वो। Less variable cost, one lakh fifty thousand units आप बनाओगे और हर यूनिट पर seventeen rupees, twenty five lakh fifty thousand. इसे माइनस करने के बाद हम लोग लिखते हैं कंट्रीब्यूशन, फिर फिक्स्ड कॉस्ट माइनस करेंगे और ईबीआईटी आ जाएगा हमारे पास thirty four lakh fifty thousand. ठीक है, less fixed cost fifteen lakh. Okay, बहुत बढ़िया कर रहे हो आप सभी लोग। नाइनटीन लाख फिफ्टी थाउजेंड। ये हम अब पहुंचे ईबीआईटी पर। यहां पर हम लोग ईबीआईटी पे पहुंचे अभी। अब यहां से हमारा ईपीएस तक का प्लान शुरू होगा। यानी सही बात कहूं तो हम क्वेश्चन यहां से शुरू करते थे तो पांच नंबर का आता था, अब ऊपर से शुरू करवाया दस नंबर दे रहा है, तो कोई परेशानी नहीं है।
less interest. Interest में क्वेश्चन ने आपको स्लैब दे दिया है। आ, पहले फाइव लाख पे ten percent, ten percent on first five lakh, fifteen percent on, फिर दिया है फाइव से टेन, नेक्स्ट फाइव लाख, और उसके बाद कहा है twenty percent on above ten lakh. तो पहले पांच लाख पे दस परसेंट मांग रहा है, फिर पंद्रह परसेंट मांग रहा है अगले पांच में, पांच से दस के बीच में, और फिर टेन। आप सीधे कॉपी भी कर सकते हैं, इसमें जैसे लिखा है up to five lakh ten, over five lakh and up to ten fifteen, over ten lakh twenty, सीधे वही लाइन भी लिख सकते हैं जो क्वेश्चन में दी हुई है। ठीक है, अब हमें जाकर देखना है कि आखिर लोन है कितना कितना, केस नंबर वन में, टू में और थ्री में। फर्स्ट केस में फाइव लाख, फिर टेन लाख और फिर फोर्टीन, फाइव, टेन और फोर्टीन। तो पहले केस में फाइव लाख का लोन है, टेन परसेंट के हिसाब से फिफ्टी थाउजेंड इंटरेस्ट दीजिए, बात खत्म, नाइनटीन लाख आपका ईबीटी आ गया। सेकंड वाले में टेन लाख का लोन है, तो पहले फाइव लाख पर फिफ्टी थाउजेंड का इंटरेस्ट दो और उसके बाद के फाइव लाख पर फिफ्टीन परसेंट, सेवेंटी फाइव थाउजेंड, उसके बाद कोई लोन नहीं है, तो ये हो गया आपका eighteen lakh twenty five thousand. Third case में फोर्टीन लाख का लोन है, तो पहले फाइव लाख पे टेन परसेंट से फिफ्टी, अगले फाइव लाख पे सेवेंटी फाइव, और फिर फोर लाख और हो गए, दस लाख तो यहाँ पर हो गए, फोर लाख और है, फोर लाख पर ट्वेंटी परसेंट एटी थाउजेंड, तो ये हमारे पास हो गया seventeen lakh forty five thousand, seventeen forty five. Tax का रेट क्वेश्चन ने दिया है forty percent, corporate tax rate forty percent, और आपके पास आ जाएगा earning after tax seven lakh sixty thousand का आपके पास आ गया यहाँ पर।
इलेवन फोर्टी आ गया ये, eighteen twenty five into forty percent seven thirty और माइनस करके आ गया ये। देखो मैंने जैसे बताया था तुम लोग वैसे माइनस नहीं कर रहे हो, मैं बता दूं, चीज़ें सिखाता हूँ मैं पर आप फॉलो तो करते नहीं हो। रुक जाओ फिर से बताता हूँ। देखो मैंने क्या सिखाया था, टैक्स कैसे माइनस करा करो, जैसे एटीन ट्वेंटी फाइव है, लिख लिया एटीन ट्वेंटी फाइव, अब मल्टीप्लाई बाई फोर्टी परसेंट करा, टैक्स की अमाउंट आ गई सेवन थर्टी, ये आ गई टैक्स की अमाउंट। अब क्या करना है, माइनस इक्वल्स टू खुद ही ten lakh ninety five thousand आ जाएगा आपके पास। बच्चे क्या करते हैं, पहले फोर्टी परसेंट निकालेंगे फिर उसे माइनस करेंगे, और कुछ बच्चे और भी होशियार हैं, कहते हैं सर आपने ठीक ही लिखा होगा, जैसा आप लिख रहे हो हम तो सिर्फ कॉपी करते रहते हैं, हम बस कॉपी करने में लगे हुए हैं, आप जो लिखवाते हो हम उसको सही मान लेते हैं, अपना कैलकुलेटर तो हमने उठाकर साइड में रखा हुआ है। क्यों बच्चों, क्यों रख रखा है साइड में? सर हमें आप पे पूरा भरोसा है, आप गलत थोड़ी करवाओगे। <laughs> अरे भरोसा है ठीक है भाई, <laughs> तुम्हारी बात भी अपनी जगह पे ठीक है कि बेटा, लेकिन खुद भी तो करना चाहिए। नहीं सर हम ऐसा नहीं कर सकते, हम आपके ऊपर भरोसा नहीं है कि ये जताएं खुद से कैलकुलेशन करके ऐसे। तो बेटा आपको भी कैलकुलेशन करनी चाहिए मेरे साथ साथ, जितनी भी परसेंटेज वगैरह है एग्जाम में तो आपको ही करनी है। भरोसे वाली बात सही है, सारी चीजें सही है। सिक्स नाइन्टी एट मैं मानता हूं आप लोग बहुत भरोसा करते हैं, अप्रिशिएट करते हैं जी। ई ए टी आ गया, कोई प्रेफरेंस डिविडेंड नहीं है। नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स और जी ईपीएस पे आ जाएंगे हम लोग। क्या ही होगा इससे आसान subject. Number of share, existing share हमारे पास कितने आ जाओ जरा एक बार देखते हैं। देखो एग्जिस्टिंग शेयर है वन लाख, ठीक है, पहले केस में फिफ्टीन लाख इक्विटी से, दूसरे में टेन और तीसरे में सिक्स, और एक शेयर दो सौ रुपये का क्वेश्चन ने खुद बताया हुआ है। ओके, तो हमारे पास one lakh share plus fifteen lakh का लोन, दो सौ रुपये का, सॉरी इक्विटी से फंडिंग, दो सौ रुपये का एक share, one lakh share existing है, टेन लाख इक्विटी से दो सौ रुपये का एक शेयर, वन लाख शेयर पहले से हैं, सिक्स लाख इक्विटी से टू हंड्रेड का एक शेयर, ठीक है ना। नंबर ऑफ शेयर आ जाएंगे seventy five hundred, one lakh seventy five hundred, one lakh five thousand.
one lakh three thousand और हमारे पास अर्निंग पर शेयर निकल कर आ जाएगा। जिस केस में ईपीएस सबसे ज़्यादा होगा उसे सेलेक्ट करेंगे। क्वेश्चन ने हमसे पूछा था कि रिकमेंडेशन दीजिए कि कौन सा प्लान सबसे बेटर है। Earning per share ten point six zero four, ten point four two eight तो four three, ten point one six five तो वन सेवन कर रहा हूं। कौन सा प्लान सबसे बेहतर दिख रहा है जी? फर्स्ट प्लान सबसे बेहतर लग रहा है। Company should go with plan one या alternative one having highest earning per share. बहुत ही बढ़िया। अब हमारे पास लास्ट क्वेश्चन, इसे नोट कर लीजिए आप लोग, ठीक है, इसे नोट कर लीजिए। इसके बाद हमारे पास लास्ट क्वेश्चन है पी वाई क्यू टू, वो होमवर्क में रखेंगे हम लोग, ठीक है, वो होमवर्क में रखेंगे। सेम क्वेश्चन है, बहुत आसान है। पी वाई क्यू टू आ जाओ भाई, P Y Q two, this one, P Y Q two देखिएगा। A company earns a profit of three lakh per annum after meeting its interest liability of one lakh twenty thousand. इस लाइन का मुझे मतलब बताइए, आराम से लाइन पढ़ना, होमवर्क में ये होमवर्क लड्डू लड्डू क्वेश्चन बहुत सिंपल है। A company earn a profit of three lakh per annum after meeting its interest liability. Interest देने के बाद कंपनी तीन लाख रुपए कमा रही है, इसका मतलब ये थ्री लाख क्या है? EBT, earning before tax. Interest देने के बाद तीन लाख रुपए आप कमा रहे हो तो ईबीटी हो गया। कह रहे हैं after meeting its interest liability of one lakh twenty thousand, एक लाख बीस हजार का इंटरेस्ट दिया है। अब बताइए ईबीआईटी में से एक लाख बीस हजार रुपये माइनस करे होंगे तब तीन लाख रुपए आया होगा ईबीटी।
ठीक है। अब मुझे बताइए अगर मुझे EBIT निकालना है तो कितना होगा, फोर लाख ट्वेंटी थाउजेंड। तो एक तो एक क्वेश्चन में EBIT एग्जिस्टिंग फोर ट्वेंटी आएगा, यहाँ पर हमने दिया हुआ है इसको existing EBIT, profit before tax, उसमें इंटरेस्ट को जोड़ दीजिए, EBIT आ जाएगा। EBIT में से इंटरेस्ट माइनस करोगे EBT आएगा, EBT में इंटरेस्ट जोड़ दोगे EBIT आ जाएगा। ठीक है, तो फोर लाख ट्वेंटी थाउजेंड हमारे पास आ जाएगा। कह रहे हैं टैक्स रेट फिफ्टी परसेंट है, नंबर ऑफ इक्विटी शेयर दस रुपए वाले एटी थाउजेंड है, रिटेन्ड अर्निंग ट्वेल्व लाख है, कंपनी एक एक्सपेंशन प्रोग्राम ला रही है जिसमें फोर लाख रुपीज लगाएगी। It is anticipated that after expansion company will be able to achieve the same return on investment as at present. तो जितनी आप अभी कमा रहे हो उतना ही आप फ्यूचर में भी कमाओगे। तो ठीक है, सबसे पहली चीज कमाओगे कितना, फोर लाख ट्वेंटी थाउजेंड अभी हम कमा रहे हैं। अब हमें कैपिटल एम्प्लॉयड चाहिए, कैपिटल एम्प्लॉयड निकालो। वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड का इंटरेस्ट ट्वेल्व परसेंट से, तो one lakh twenty thousand divide by twelve percent, दस लाख रुपए तो हो गया लोन का। इक्विटी से कितना आ गया, eighty thousand multiply by ten, eight lakh equity से आ गया। रिटेन्ड अर्निंग से कितना है, ट्वेल्व लाख। तो हमारे पास टोटल थर्टी लाख हो गया। इसका मतलब हम थर्टी लाख कमा, थर्टी लाख लगाकर फोर ट्वेंटी कमा रहे हैं, फोर्टीन परसेंट हमारी रिटर्न हो गई। तो ये पूरा सॉल्यूशन में एक एक चीज दी है, पर जरूरत नहीं पड़ेगी आपको। कैपिटल एम्प्लॉयड कितनी है, EBIT कितना है, तो रिटर्न कितनी आ गई, फोर्टीन परसेंट। आफ्टर एक्सपेंशन भी हम फोर्टीन परसेंट ही कमाएंगे। ओके, अब एक्सपेंशन में पैसा कितना चाहिए, एक्सपेंशन में पैसा हमें चाहिए फोर लाख। मंगवाने का तरीका इन्होंने बोला है कि आप एडिशनल फंड डेट से मंगवाओ या फिर एडिशनल फंड को इक्विटी शेयर से मंगवाओ। ठीक है, अब क्वेश्चन के अंदर जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है डेट का वो ट्वेल्व परसेंट दे दिया और बोला है इक्विटी शेयर को पार पर इशू करेंगे, यानी दस रुपए का एक। तो पहले ऑप्शन में आपको इन सब का EPS निकालना था और दूसरे ऑप्शन में एडवाइस देनी थी कि कौन सा प्लान लेना चाहिए। तो सिंपल EPS निकल जाएगा, फिर आप एडवाइस दे देंगे विच प्लान is better. तो ये आपको पीवाईक्यू टू होमवर्क में करना है। अब क्वेश्चन करने का काम खत्म। एक बहुत छोटा सा कंसेप्ट है हमारे पास, पाँच दस मिनट का, वो कंसेप्ट देखेंगे और आज इतना ही। होमवर्क में बस ये एक ही क्वेश्चन है, होमवर्क में सिर्फ ये एक ही क्वेश्चन है। कंसेप्ट आप लोग को आना है कंसेप्ट पे, बहुत ही सिंपल सा बच्चा सा एक कंसेप्ट है हमारे पास और मतलब सबसे आसान कंसेप्ट है। और जो पीवाईक्यू बचे हुए हैं वो सारे सिर्फ उसी एक छोटे से कंसेप्ट पे हैं। टेन, इसे आप यहां पर बंद कर दीजिएगा क्योंकि अब जो टेन चल रहा है रिमेनिंग सारे पीवाईक्यू इसी के ऊपर है। ये हमारे पास कंसेप्ट है इनडिफरेंस पॉइंट, कंसेप्ट में लिखना है इंडिफरेंस पॉइंट।
Indifference point का मतलब है it is the level of EBIT at which earning per share under two different options <clears throat> different options are same. Under indifference point at indifference point. At indifference point EPS under alternative 1 equals to EPS under alternative 2. तो इंडिफरेंस पॉइंट का मतलब है एक ऐसा EBIT, इतना EBIT होना जिस पर दो अलग-अलग ऑप्शंस में ईपीएस सेम आ जाए। टू डिफरेंट ऑप्शंस का मतलब टू डिफरेंट कैपिटल स्ट्रक्चर, कि अगर जैसे हम पैसा मंगवा रहे हैं इक्विटी और डेट से, या सिर्फ हम मंगवा रहे हैं इक्विटी से, तो दोनों के बीच में ईपीएस सेम आ जाए। तो इसका जो फॉर्मूला है वो कोई फॉर्मूला ही नहीं है, बस दोनों ईपीएस को सामने रखना है। अब बताइए ईपीएस का शॉर्टकट फॉर्मूला मैंने आपको सिखाया था, बताइए ईपीएस का शॉर्टकट फॉर्मूला क्या था? ईबीआईटी माइनस आई, तो interest under option one, one minus tax minus preference dividend under option one divide by number of equity share under option one equals to, पहले एक ऑप्शन का ईपीएस निकाल लो, उसके इक्वल्स टू रखना है हमें ईबीआईटी माइनस सेकंड ऑप्शन में कितना इंटरेस्ट है, one minus tax, second option में कितना प्रीफरेंस डिविडेंड है, divide by N two, second option में कितने नंबर ऑफ शेयर है। दोनों ईपीएस के बस सामने रखो, कैलकुलेशन करो और आ जाएगा। तो बहुत ही सिंपल कंसेप्ट है, बहुत ही आसान कंसेप्ट है और फाइव टू टेन मार्क्स में इसका क्वेश्चन मिल जाता है, जनरली पाँच नंबर में, क्योंकि बहुत ही आसान होता है ये। एग्जाम्पल वन, हम पहला एग्जाम्पल ले रहे हैं जिसमें हम सिर्फ इंटरेस्ट को रखेंगे, विद इंटरेस्ट यानी डेट होगा, विद इक्विटी एंड डेट। ऐसा एग्जाम्पल बना रहे हैं जिसमें दो प्लान हो जाए और इक्विटी और डेट हो जाए। तो ऑल्टरनेटिव वन क्वेश्चन ऐसे देगा आपको, ऑल्टरनेटिव वन ऑल्टरनेटिव टू।
Equity share capital, face value rupees ten और डेट ले लेते हैं ट्वेल्व परसेंट डिवेंचर। पहले केस में हमने ले लिया फाइव लाख का इक्विटी और डेट कुछ भी नहीं, दूसरे में ले लिया थ्री लाख का इक्विटी और टू लाख का डेट। तो दो ऑप्शन हो गए। हम मान लेते हैं हमें फाइव लाख की जरूरत है, ठीक है, ओके। ये दो ऑप्शन है हमारे पास। ऐसे क्वेश्चन दो कैपिटल स्ट्रक्चर आपको दे देगा। मैंने इसमें प्रीफरेंस नहीं रखा अभी, ठीक है। पहले डेट वाला देखते हैं एक बार, फिर एक बार प्रीफरेंस का भी देख लेंगे। अब क्वेश्चन आपसे कहेगा टैक्स रेट एज कुछ भी ले लेगा, forty fifty, calculate indifference point, कहेगा इंडिफरेंस पॉइंट निकालो, ठीक है। सॉल्यूशन बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसान। पानी पीते रहा करो खूब, जितना पानी पियोगे उतने ऑक्सीडाइज रहोगे, एनर्जेटिक रहोगे। ओके, तो ये ऐसा कंसेप्ट है इकलौता जिसमें बच्चा मेरे करवाने से पहले ही कर लेता है, लेकिन फिर भी मैं कुछ चीजें बताऊंगा इसके अंदर आपको। Calculation of indifference point, EBIT minus I one, one minus tax. मैं पीडी माइनस नहीं कर रहा क्योंकि प्रीफरेंस शेयर सही नहीं, तो माइनस पीडी अगर करूंगा भी तो वो जीरो हो जाएगा बाद में, नील हो जाएगा ना, तो वो नहीं लिख रहा मैं, ठीक है। अगर आप लिखोगे ये भी माइनस पीडी तो जीरो हो जाएगा वो। Divide by N one equals to EBIT minus I two one minus tax divide by N two, number of share under option two. अब आप लोग पहले आराम से देख लेना मैं कैसे कर रहा हूं। इसमें आपको EBIT नहीं पता होता, वही निकालना होता है, तो आप एक बार देख लीजिए। EBIT पहले केस में कोई इंटरेस्ट नहीं है, one minus tax, number of shares आपके दस रुपए का एक है, पांच लाख रुपए, फिफ्टी थाउजेंड शेयर्स हैं आपके। सेकंड ऑप्शन में EBIT इंटरेस्ट है twelve percent of two lakh, ट्वेंटी फोर थाउजेंड का इंटरेस्ट हो गया, one minus tax divided by number of share है थर्टी थाउजेंड, थ्री लाख है ना, थर्टी थाउजेंड आ गया। पहले आप लोग देख लो एक बार, दो लाइनों का होता है ये, देख लो फिर लिख लेना, ठीक है। अब हम इसके अंदर क्या करेंगे, यहां बचेगा थ्री, यहां बचेगा फाइव, सारे जीरो से जीरो कैंसिल हो गए, ठीक है। अच्छा वहां पर भी, यहां पर भी one minus point four multiply हो रहा है, यहां पर भी मल्टीप्लाई हो रहा है, तो टैक्स से टैक्स कैंसिल हो जाएगा, टैक्स से टैक्स कैंसिल, नीचे जीरो दोनों तरफ के हट जाएंगे और यहाँ फाइव बचेगा, यहाँ थ्री बचेगा। अच्छा कैसे होता है ये, ये मैं आपको बता भी दूं एक मिनट। कई सारे बच्चे पूछते हैं सर ऐसे कैसे हो रहा है, वो बता देता हूँ आपको। देखो होगा क्या, जैसे कि मान लो ये थर्टी थाउजेंड यहाँ पर ऊपर गया, तो इसके जीरो से इसके जीरो कैंसिल हो गए, यहाँ थ्री बचा, यहाँ फाइव, तो हमने पहले ही यहाँ पे थ्री कर दिया, यहाँ पर फाइव, अब सामने सीधे थ्री जाएगा, तो जीरो से जीरो ऐसे कैंसिल हो जाते हैं न्यूमरेटर्स के। और अब जरा मैं बात करता हूँ वन माइनस टैक्स की, ये देखो यहाँ पर वन माइनस टैक्स मल्टीप्लाई हो रहा है, तो सामने जाकर डिवाइड में आएगा वन माइनस टैक्स, तो यहाँ पर कैंसिल होगा तो हम आमने सामने कैंसिल कर देते हैं, इस तरह से कैंसिल हो जाते हैं एक दूसरे से। तो जी टैक्स से टैक्स कैंसिल, ये आपका यहाँ फाइव बचा, यहाँ थ्री बचा। ओके, लिखना मत अभी, एक ही लाइन का होता है, हो जाएगा अभी, ठीक है। अब जी यहाँ पर है EBIT, ये थ्री सामने आकर मल्टीप्लाई हो जाएगा EBIT में। चलो जी मल्टीप्लाई कर देते हैं, ये आ गया जी three EBIT, minus में तो जीरो था, इक्वल टू ये फाइव सामने चला गया तो five EBIT minus ये था चौबीस हजार रुपये, ट्वेल्व परसेंट चौबीस हजार, टू लाख का ट्वेल्व परसेंट, चौबीस हजार में मल्टीप्लाई बाई फाइव हो जाएगा वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। तो यहाँ का EBIT और ट्वेंटी फोर थाउजेंड में फाइव आके मल्टीप्लाई हो गया, यहाँ के EBIT minus zero में थ्री आकर मल्टीप्लाई हो गया। ओके, अब हमारे पास में two EBIT equal to one lakh twenty thousand आ गया, ठीक है। फाइव यहाँ फाइव EBIT है, थ्री EBIT सामने आके माइनस हो गया, टू EBIT बचा, वन ट्वेंटी सामने जाके पॉजिटिव हो गया, और EBIT equal to हो गया आपके पास सिक्सटी थाउजेंड। तो सिक्सटी थाउजेंड के EBIT पे दोनों का EPS सेम आएगा। बहुत ही सिंपल है, बहुत ही सिंपल, नोट कर लीजिए कि सर ये इतनी सिंपल चीजें भी CA इंटर में आती हैं कि ये तो हमने पांचवी क्लास में कर करके छोड़ दी। हाँ बेटा मुझे पता है तुमने पांचवी क्लास में बहुत कुछ करा है, लेकिन जो पीछे करके आए हो उसका फल आगे भी तो मिलना चाहिए ना।
बहुत ही सिंपल है, नोट कर लीजिए इसको, ठीक है। तो सिक्सटी थाउजेंड के ईबीआईटी पे दोनों का ईपीएस सेम आएगा। कभी बोलता नहीं है क्वेश्चन, पर मैं कंसेप्ट में आपको वेरिफिकेशन करके दिखा देता हूं। वेरिफिकेशन वेरीफाई कर लेते हैं। EPS under option one, EBIT हो गया साठ हजार, interest zero, one minus tax, number of share थे पचास हजार। देखो कितना आ रहा है, zero point seven two EPS आ गया। अब दूसरे वाले ऑप्शन में देखते हैं, सिक्सटी थाउजेंड का ईबीआईटी रखा, इंटरेस्ट चौबीस हजार था दूसरे वाले केस में, वन माइनस टैक्स, और नंबर ऑफ शेयर दूसरे वाले केस में थे थर्टी थाउजेंड। इसका देख लीजिए कितना आ रहा है, जीरो पॉइंट सेवन टू, दोनों का जीरो पॉइंट सेवन टू ही आएगा। तो वेरीफाई हो गया, हाँ जी दोनों का ईपीएस सेम आ रहा है। तो इंडिफरेंस पॉइंट का मतलब है, लाइन फिर से पढ़वा देता हूं, it is the level of EBIT at which EPS under two different options are same. जब दो ऑप्शंस के अंदर ईपीएस सेम आ जाए तो ऐसा ईबीआईटी चाहिए जिसमें ईपीएस सेम हो जाए। तो साठ हजार के ईबीआईटी पे हमारा ईपीएस दो अलग अलग ऑप्शंस में सेम हो गया। क्लियर है? Okay, example two, with debt and equity लेंगे, ये वाला एग्जाम्पल आप लोग सोल्व करेंगे। Plan one, plan two, equity share capital और फेस वैल्यू है हमारे पास रुपीज टेन। एक केस में ले लिया मैंने बीस लाख रुपए, एक केस में ले लिया मैंने आठ लाख रुपए, ठीक है। फिफ्टीन परसेंट डेट, दोनों में डेट ले रहा हूं इस बार में। यहाँ पे फाइव लाख का डेट ले लिया और पच्चीस लाख में आठ लाख इक्विटी से यहाँ सेवनटीन लाख का डेट ले लिया। ट्वेंटी फाइव लाख टोटल फंडिंग हो गई दो अलग अलग प्लान से।
Tax rate is thirty percent, calculate indifference point. Solution. बहुत ही सिंपल है, बहुत ही ज्यादा आसान। Calculation of indifference point, EBIT minus I one, one minus T divide by number of share under option one, EBIT minus interest under option two, one minus tax. अच्छा, आप ये भी पूछ सकते हैं वन माइनस टैक्स में वन टू क्यों नहीं लिख रहे? कोई भी प्लान हो, टैक्स तो जो होता है वो सेम रहता है, इंटरेस्ट और नंबर ऑफ शेयर बदलते हैं, प्रीफरेंस डिविडेंड बदलता है, तो इंटरेस्ट, प्रीफरेंस डिविडेंड और नंबर ऑफ शेयर पे मार्किंग करनी होती है। Number of share under option two. Okay, आप लोग मुझे पॉज करके एक बार ट्राई करके देखो, मुझे पॉज करके एक बार ट्राई करके देखो। यहां तक का मैं स्टेप लिख देता हूं। ईबीआईटी, पहले वाले ऑप्शन में इंटरेस्ट कितना आएगा, फाइव लाख का fifteen percent, seventy five thousand, one minus tax thirty percent है इसमें, नंबर ऑफ शेयर इसमें हो गया टू लाख, दस रुपए का एक शेयर है, बीस लाख की कैपिटल है। यहां पर हो गया ईबीआईटी माइनस इंटरेस्ट हो गया सेवनटीन लाख का fifteen percent, two lakh fifty five thousand, one minus tax, number of share हो गए एटी थाउजेंड। ठीक है, अब आप मुझे पॉज करके इसको कैंसिल कर दो, पॉज कर दो, कैंसिल कर लो, खुद से निकालो। ठीक है, अब आपने पॉज करा या नहीं करा, या पॉज करके आ गए तो मैं उसके आगे का कर रहा हूँ। देखिए, टैक्स से टैक्स कैंसिल, यहाँ एटी थाउजेंड और टू लाख है, तो टू लाख और एटी थाउजेंड दोनों टू से कैंसिल हो जाएंगे, फोर से भी कैंसिल हो जाएंगे, तो फोर टू जा एट, फोर फाइव जा ट्वेंटी। ठीक है, अब हमारे पास बचा EBIT minus seventy five thousand, यहां से टू सामने चला जाएगा, तो two EBIT minus one lakh fifty thousand, और यहां पर five EBIT minus two lakh fifty five thousand multiply five, twelve lakh seventy five thousand.
टू सामने गया, बचा three E B I T, three E B I T और इसमें से वन फिफ्टी चला गया, eleven lakh twenty five thousand. कई बार इधर उधर करने में प्लस माइनस के साइन का ध्यान रखिए, डिवाइड बाई थ्री, तो E B I T equals to three lakh seventy five thousand. जितने बच्चों का थ्री सेवेंटी फाइव आ गया था, परफेक्ट किया आपने एकदम। जितने बच्चों का E B I T three seventy five आया था, आपने परफेक्ट किया है। वेरिफिकेशन करके दिखाने की जरूरत नहीं होती, आप कैलकुलेटर पे वेरिफिकेशन कर सकते हैं। तो जिन्होंने नोट नहीं किया है नोट कर लीजिए, अगर खुद से नहीं किया था तो ठीक है। वेरिफिकेशन आप सीधे कैलकुलेटर पे कर सकते हैं। देखो अब मैं क्या करूंगा, थ्री सेवेंटी फाइव को रख दूंगा आ, इसमें, तो क्या आएगा, थ्री सेवेंटी फाइव का E B I T, interest seventy five thousand minus हुआ, बचे three lakh, thirty percent tax चला गया, <clears throat> बचे टू लैख टेन थाउजेंड। इसे टू लैख शेयर से डिवाइड किया, मेरे पास आ गया two lakh ten thousand divide by two lakh share, one point zero five E P S पहले ऑप्शन में। अब दूसरे ऑप्शन में देखते हैं, दूसरे ऑप्शन में थ्री सेवेंटी फाइव का ईबीआईटी रखा, इंटरेस्ट गया टू फिफ्टी फाइव का, three seventy five minus two fifty five, one twenty बचा, थर्टी परसेंट टैक्स चला गया, एटी फोर थाउजेंड बचा, एटी थाउजेंड शेयर से इसको डिवाइड किया, आ गया हमारे पास one point zero five, one point zero five दोनों केस में आ गया। तो एग्जाम में कोई वेरिफिकेशन नहीं करना होता, पर कैलकुलेटर पे आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। अब हमारे पास एक एग्जाम्पल प्रीफरेंस शेयर्स के साथ, example with debt, preference and equity, ठीक है। अब हमारे पास डेट, प्रीफरेंस और इक्विटी तीनों चीजें होंगी। तो जैसे प्लान वन, ये दो प्लान्स के बीच में ही काम करता है, प्लान टू। अब हम पे इक्विटी शेयर कैपिटल भी होगी, प्रीफरेंस शेयर्स भी होंगे और डेट भी होगा। Equity share capital face value rupees ten, fifteen percent preference share capital capital और टेन परसेंट डेट ले लेते हैं।
तो जैसे यहाँ पर ले लेते हैं टेन लाख रुपीज प्रीफरेंस से और फाइव लाख ले लेते हैं, मतलब टेन इक्विटी से, फाइव प्रीफरेंस से और फाइव लाख डेट से, ट्वेंटी लाख हो गए। ओके, और यहाँ पर ले लेते हैं फिफ्टीन लाख इक्विटी से, प्रीफरेंस से कुछ नहीं, फाइव लाख डेट से ले लेते हैं, तो ये हो गया ट्वेंटी लाख। ओके, ये हमारे पास अमाउंट्स आ गई। ठीक है, कुछ भी अमाउंट को ऐसे भी दे देंगे plan. Tax rate is twenty five percent, calculate indifference point. Solution, calculation of indifference point. Indifference point हमें निकालना है। पहले केस में इंटरेस्ट भी है और प्रीफरेंस डिविडेंड भी है, under option one divide by number of share equals to. दूसरे केस में इंटरेस्ट तो है, प्रीफरेंस डिविडेंड नहीं है, एंड टू। ठीक है, ओके। अब इसमें हमारे पास सिंपली बस फिगर्स रखनी है, सोल्व करना है। एक खास बात का ध्यान रखना है, EBIT माइनस इंटरेस्ट कितना हुआ, फाइव लाख का ten percent fifty thousand, one minus tax minus preference dividend हो गया फाइव लाख का फिफ्टीन परसेंट सेवेंटी फाइव थाउजेंड। देखो फाइव लाख का टेन परसेंट इंटरेस्ट आ गया फिफ्टी थाउजेंड और फाइव लाख का फिफ्टीन प्रीफरेंस डिविडेंड आ गया सेवेंटी फाइव पहले केस में। Number of share ten lakh की कैपिटल दस रुपए का एक, वन लाख शेयर्स आ गए, equals to EBIT minus interest five lakh का ten percent fifty thousand, one minus tax, preference shares है नहीं, नंबर ऑफ शेयर एक लाख पचास हजार, फिफ्टीन लाख की कैपिटल दस रुपए का एक।
ठीक है। अब इसमें ध्यान रखने वाली क्या बात है, ध्यान से देखना जो मैं बोलने वाला हूं। इसमें ना आप ये वन लाख और वन फिफ्टी तो कर सकते हो, ये हो गया टू और ये हो गया थ्री, फाइव के टेबल से कट जाएंगे टेन और फिफ्टीन, लेकिन आप टैक्स से टैक्स कैंसिल नहीं कर सकते। रीजन, अब ना देखिए यहां पर क्या है, पहले ये इसमें मल्टीप्लाई होगा फिर सेवेंटी फाइव माइनस होगा, तो एक चीज माइनस भी होनी है, तो सामने टैक्स से टैक्स कैंसिल नहीं हो सकता। तो अगर कभी प्रीफरेंस शेयर्स हैं तो टैक्स से टैक्स सामने कैंसिल नहीं होगा। यहां पर हम नोट में लिख भी लेते हैं ये चीज, ध्यान रहे, in case of preference dividend we can not cancel, यहां पे लिख रहा हूं टैक्स से टैक्स, हम टैक्स से टैक्स कैंसिल नहीं कर सकते। ओके जी, तो प्रीफरेंस शेयर्स के केस में हमें आराम से कैलकुलेट करना होता है। अब हम ऊपर वाला सोल्व करेंगे, पहले क्या लिखा हुआ है, EBIT minus fifty thousand, one minus point two five है तो पॉइंट सेवन फाइव हो गया, point seven five EBIT और पचास हजार में पॉइंट सेवन फाइव की मल्टीप्लाई होगी थर्टी सेवन फाइव हंड्रेड, ये हो गया इससे इसकी multiply, one minus point two five का मतलब पॉइंट सेवन फाइव, ठीक है, और माइनस सेवेंटी फाइव थाउजेंड का जो प्रीफरेंस डिविडेंड था, ब्रैकेट खुल गया, मल्टीप्लाई हो गया, अब माइनस कर सकते हैं, divide by two equals to point seven five E B I T minus thirty seven five hundred, इसकी मल्टीप्लाई हो गई इससे, डिवाइडेड बाई थ्री। अब हमारे पास थ्री यहाँ पर ले आएंगे और टू यहाँ पर ले जाएंगे, और उससे पहले मैं इसको कर देता हूँ और simplify, point seven five E B I T minus thirty seven five hundred plus seventy five, one lakh twelve thousand five hundred यहाँ पर माइनस हो रहा है, डिवाइड बाई टू, दोनों माइनस माइनस एक साथ जोड़ दी मैंने कि टोटल कितना, और यहाँ पर point seven five E B I T minus thirty seven five hundred divide by three. अब टू को यहाँ पर ले जाके इन दोनों में मल्टीप्लाई कर दो, थ्री को लेकर यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दो। अच्छा, इसमें थोड़ी कैलकुलेशन प्रीफरेंस डिविडेंड वाले में लंबी रहेगी क्योंकि टैक्स से टैक्स कैंसिल नहीं हो पा रहा, वरना बड़ा आसान हो जाता। ठीक है जी, थ्री को लेकर आते हैं, Two point two five EBIT minus three lakh thirty seven five hundred equals to one point five EBIT minus seventy five thousand. Okay, बस इक्वेशन सॉल्व करनी है, ये आप सभी को आती है, मैथ के तो एक्सपर्ट हैं, फाउंडेशन से आते हैं, डायरेक्ट एंट्री वालों को भी आता है, सबको आता है ये। लेकिन फिर भी मैं तो एक एक स्टेप करके बताता हूँ कि किसी को ना भी आता हो ना तो भी सीख जाएगा। हमारा काम है बेस से लेके चलना। ये गया वहाँ पर प्लस का हो गया three three seven five hundred minus seventy five, two sixty two five hundred. इसे लाकर यहाँ पर माइनस कर दिया, इसे वहाँ पर लेके गए, ये तो हो गया प्लस का सेवेंटी फाइव, उसमें से कैंसिल कर दिया। और E B I T equals to आ गया जी two sixty two five hundred divide by point seven five, three lakh fifty thousand. Three lakh fifty thousand पे आपका इंडिफरेंस पॉइंट आ जाएगा। आ, क्योंकि प्रीफरेंस डिविडेंड वाला किया है, एग्जाम में तो वेरिफिकेशन करना नहीं होता, पर प्रीफरेंस डिविडेंड का है तो मैं इसका वेरिफिकेशन करवा देता हूँ, ठीक है। आप एग्जाम में कैलकुलेटर पे वेरिफिकेशन जरूर कर लेना, देखो पाँच नंबर में आता है, बस दो इक्वेशन सामने रखनी है, सॉल्व करनी है। तो ईपीएस अगर आप निकाल के देख लोगे कैलकुलेटर पे तो आपको क्लियर हो जाएगा कि हाँ मैच हुआ या नहीं हुआ। तो फाइव मार्क्स पूरे सिक्योर हैं कि ये तो मिलेंगे ही मिलेंगे, ठीक है ना। तो एक बार इसको वेरीफाई करते हैं। ईपीएस ऑप्शन वन में थ्री फिफ्टी का ईबीआईटी रखा मैंने, इंटरेस्ट था उसमें third fifty thousand, fifty thousand का इंटरेस्ट था, और वन माइनस टैक्स, और प्रीफरेंस डिविडेंड कितना सेवेंटी फाइव थाउजेंड दे रहे थे, और नंबर ऑफ शेयर थे वन लाख। देख लेता हूँ एक बार, ईबीआईटी माइनस पचास हज़ार टैक्स और seventy five, number of share one lakh, ठीक है। EPS under option two three fifty, इसमें भी इंटरेस्ट फिफ्टी था, वन माइनस टैक्स, कोई प्रीफरेंस डिविडेंड नहीं, नंबर ऑफ शेयर वन फिफ्टी, दोनों का ईपीएस चेक कर लो, सेम आएगा। Three fifty minus fifty thousand minus twenty five percent tax minus seventy five thousand का dividend, one lakh shares, rupees one point five zero, और यहाँ पर three lakh minus twenty five percent divide by one lakh fifty thousand, one point five zero. ये भी हमारे पास दोनों आ गए। तो हमारे पास ईपीएस वेरीफाई हो गया। ईपीएस वेरिफिकेशन लिख लीजिए। एक क्वेश्चन होमवर्क में दिया है, एग्जिस्टिंग वाली कंपनी खत्म, न्यू कंपनी खत्म, अब हम इंडिफरेंस पॉइंट के क्वेश्चन कर रहे हैं जो बहुत ही ज्यादा आसान है, बहुत आसान। और कल की क्लास में हम इसके क्वेश्चन देखेंगे। पास्ट ईयर क्वेश्चन में इतने लड्डू लड्डू क्वेश्चन आते हैं इसके, आपको मजा आने वाला है इसमें। आप कहोगे बस सर बस मजा आ गया इस चैप्टर में, तो नंबर पक्के लेके आएंगे।
हम सारे चैप्टर ऐसे ही लेके चलेंगे, प्रॉपर कंसेप्ट, पूरे एग्जाम्पल होंगे। अब देखो आज इंडिफरेंस पॉइंट का कोई क्वेश्चन तो मैंने करवाया नहीं, सिर्फ एग्जाम्पल करवाया, जिससे हाथ साफ हो गया, कल क्वेश्चन करने में मजा आएगा फिर हमें, ठीक है ना। तो ये हो गया हमारा एक क्वेश्चन होमवर्क में। नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। नेक्स्ट क्लास में होमवर्क करके आना और जो करवाया है सारा पढ़ के आना, ठीक है। ओके जी, सभी को टाटा बाय बाय।